तो रेडी है ना अजीत जी?
हाँ हाँ हम तो करिए करिए, एकदम शुरू करिए।
तो शुरू करें। तो ये हमारे खास मेहमान हैं स्टूडियो में आज, अजीत द्विवेदी इनका नाम है। राजनीतिक तौर पर बहुत सचेत सजग न सिर्फ पत्रकार हैं बल्कि बहुत चंद लोग ऐसे हैं जो सीटों के हिसाब से, सियासत के हिसाब से, समीकरण के हिसाब से इतनी बारीकी से नजर रखते हैं कि मैं मुरीद होता हूं, उनमें से अजीत द्विवेदी भी हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर अलग अलग जगह आप इन्हें देखते होंगे। इनका परिचय संक्षिप्त यह है कि दैनिक भास्कर समेत कई अखबारों में रहे और अभी नया इंडिया अखबार के संपादक हैं। लेकिन आज मैंने इन्हें खास तौर से खास मेहमान के तौर पर बुलाया है क्योंकि चुनाव का बिगुल बज चुका है, गिनती के दिन रह गए, मतलब कहिए तो मुश्किल से चार सप्ताह पहले दौर के चुनाव में उन्नीस अप्रैल को चुनाव होना है। हर राज्य के समीकरण अलग है, हर राज्य की राजनीति अलग है और हर राज्य में चुनौतियां अलग हैं, मोदी के लिए भी और विपक्ष के लिए भी। तो किस राज्य में मोदी को दो हज़ार उन्नीस की तरह सीटें मिलेगी या नहीं? क्या मोदी दो हज़ार उन्नीस के नतीजे को या दो हज़ार उन्नीस में जिस ढंग से मोदी ने कई राज्यों में जबरदस्त स्ट्राइक रेट के साथ कामयाबी हासिल की मोदी और एनडीए ने, क्या वो कामयाबी दोहरा पाएंगे? इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है, क्योंकि आपको पता है कि मोदी जी ने नारा दे दिया है अब की बार चार सौ पार, पिछली बार तीन सौ तीन, अब की बार चार सौ पार। और इन सब के बीच इंडिया गठबंधन जो लगातार मोदी की सत्ता को चुनौती देते हुए बार बार यह कह रहा है कि हम इस बार मोदी को दो सौ बहत्तर का आंकड़ा पार करने नहीं देंगे, बल्कि मोदी को सत्ता से बेदखल करेंगे। कई तरह के दावे और वादे इंडिया गठबंधन की तरफ से भी और इंडिया गठबंधन के नेताओं की तरफ से जो अपने बयानों में जो वजहें और जो मुद्दे गिनाए जा रहे हैं वो आप जानते हैं। लेकिन मैंने अजीत द्विवेदी को खास तौर से इसलिए बुलाया, दो राज्य हमारे सामने, एक यहां देख रहे हैं आप बिहार और दूसरा देख रहे हैं झारखंड, पड़ोसी राज्य, कभी एक थे दोनों राज्य, लेकिन बटे तो चालीस सीटें हैं बिहार में और चौदह सीटें हैं, चौदह सीटें हैं झारखंड में। तो ये दो राज्य दोनों सीटों मिलाकर हो रहे हैं चौवन सीटें। तो इसलिए आज के इस विश्लेषण वाले कार्यक्रम का नाम है चौवन सीटों का पेच। और चौवन सीटों का पेच क्यों? क्योंकि ये जो चौवन सीटें हैं और ये दो राज्य हैं, यहां बीजेपी को और एनडीए को दो हज़ार उन्नीस में जबरदस्त कामयाबी मिली थी और वो कामयाबी इस बार दोहराएंगे या नहीं, इस पर बहुत कुछ तय होना। तो अजीत द्विवेदी से जरा हम सीट के हिसाब से, समीकरण के हिसाब से, स्थानीय मुद्दे के हिसाब से और जिस ढंग से मोदी जी ने दाव चल के nitishkumar को अपने पाले में कर लिया, उससे क्या फर्क पड़ रहा है। tejashwiyadav अगर लगातार एक चुनौती की तरह तैयारियां कर रहे हैं, बड़ी सभा भी tejashwiyadav ने की तीन तारीख को, जिसमें बहुत भीड़ थी जबरदस्त गांधी मैदान, ऐतिहासिक गांधी मैदान में, क्या उसका फर्क, क्या तेजस्वी चुनाव तक उस टेम्पो को बनाते हुए बड़ी चुनौती बन पाएंगे? क्योंकि दो हज़ार उन्नीस का अगर नतीजा देखें तो चालीस में से सिर्फ एक सीट कांग्रेस जीती थी किशनगंज, उनचालीस एनडीए गठबंधन। तो ये बदला हुआ समीकरण, बदली हुई राजनीति और बदली हुई स्थितियों में क्या होने वाला है। इस बीच ये भी हुआ कि कुछ गठजोड़ अलग अलग राज्यों में बन रहे हैं, जिसमें बिहार में जो पप्पू यादव, जिन्होंने अपनी पार्टी बना ली थी, जन अधिकार पार्टी, यही नाम था, वो कांग्रेस में उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कर लिया।
बिल्कुल जनाधिकार पार्टी विलय कर लिया है।
उनकी पत्नी रंजीता रंजन पहले सांसद थी, अब राज्यसभा सदस्य हैं, लेकिन पप्पू यादव, तो उसका कुछ फैक्टर होगा क्या, उसका कोई फर्क पड़ेगा क्या, इन सब के बीच और क्या चुनौतियां हैं? और इसलिए मैंने इन चौवन सीटों के पेज पर मैं अपने को आज के इस वीडियो पर फोकस कर रहा हूं। आपको यह भी बता दूं, आने वाले समय में कोशिश करेंगे कि राज्यवार विश्लेषण हम ऐसे लोगों के जरिए करें जो उस राज्य की राजनीति को बारीकी से जानते हैं, सीटों को भी और स्थानीय मुद्दों को भी, और जो कैंडिडेट जो घोषित होते उनकी ताकत, हैसियत और उन, उसकी वजह से जो प्रभावित करने वाले समीकरण है उसको भी। बहरहाल, तो यह नक्शा है। तो इस नक्शे में इस बार अजीत द्विवेदी आ, क्या दिख रहा है आपको बिहार में?
देखिए, ये पिछली बार अजीत जी ऐसा था 2019 में,
अच्छा, एक दिलचस्प है, हम दोनों अजीत हैं, तो मैं भी इनको अजीत जी बोलूंगा, ये भी मुझे अजीत जी बोलेंगे, तो मैं अजीत द्विवेदी बोलूंगा आपको।
और हम भी, अच्छा बिल्कुल, और हम Ajit Anjum जी बोल सकते हैं आपको।
चलिए ठीक है, हाँ।
तो Ajit Anjum जी, पिछली बार जो 2019 का चुनाव था उसमें ये जो मैप है ये पूरा भगवा हो गया था, लगभग पूरा भगवा हो गया था।
हाँ।
सिर्फ एक आपको किशनगंज की एकदम इस इलाके पर जो एकदम ईस्ट में जो सीट है, सीमांचल का जो कांग्रेस को मिली थी, और पूरा भगवा हो गया था समूचा।
जो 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 कांग्रेस को मिली थी। हम्म।
वो नीतीश कुमार का झंडा हरा होता है लेकिन उसको भी आप भगवा में गिनिए, पूरा भगवा हो गया था बिहार। चालीस में उनचालीस सीटें मिली थी। 2014 में भी कमोबेश इसी तरह की तस्वीर थी। उस समय नीतीश कुमार अलग लड़े थे तो उनको दो सीटें मिली थी। कुल मिलाकर के आठ सीट दूसरी तरफ थी और बत्तीस सीट। आप समझिए कि उस समय भी 80 परसेंट से ऊपर भगवा था बिहार का इलाका। इस बार ऐसा कुछ ऐसा लग रहा है कि इस बार ये पूरा भगवा नहीं हो पाएगा।
हम्म।
इस बार हरे रंग का भी जोर है और तिरंगे का भी जोर है, आरजेडी ने और लाल का भी जोर है।
हम्म। हम्म।
ये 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 समझने की बात है कि उस भगवा के मुकाबले जो राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट ने भी जो मोर्चा बनाया है उसका एक बड़ा असर होता दिख रहा है ग्राउंड लेवल पर। और उसका कारण यह है, उसके दो तीन कारण है। एक फैक्टर तो यह है कि जो अलायंस जो शक्ल ले रहा है वो एक कारण है, जिस तरह की घटनाएं हो रही हैं वो एक कारण है, और दस साल की एंटी इनकम्बेंसी है। और ये ऐसा लग रहा था, बीजेपी के नेता पहले दावा कर रहे थे कि हम नीतीश कुमार के बगैर भी 2014 का रिजल्ट दोहरा देंगे, मतलब 23 बीजेपी जीत लेगी, 32 एनडीए जीत लेगा नीतीश के बगैर। लेकिन कहीं ना कहीं ये लगा कि नहीं हो पाएगा, तब आप नीतीश को लेकर के आए आप।
तब तभी नीतीश को लेकर आए। हाँ,
और सब आदमी ये कहता है कि नीतीश पलटे, बीजेपी ने लगभग रिक्वेस्ट करके उनको पैर पकड़ के अपने साथ लिया है, नहीं तो 16 सीटें नहीं देते। अगर ऐसी ही वो उनकी मजबूरी होती तो आप उनको 16 सीट क्यों देते?
सही बात।
तो 16 सीटें दी है, इसका मतलब कि जरूरत लगी नीतीश कुमार की, ले आए।
और नीतीश कुमार अगर जरूरत नहीं होती और 400 पार के नारे में कोई दम होता और इन्हें भरोसा होता खुद पर कि हम दो सौ बहत्तर भी पार करेंगे तो नीतीश कुमार को नहीं लाते।
नहीं आते किसी हाल में नहीं।
400 पार तो छोड़िए, इनको दो सौ सत्तर पार भी कंफर्म होता तो नीतीश कुमार को नहीं लाते।
हाँ, नहीं आते, नहीं आते।
ठीक है, हाँ हाँ हाँ।
दो सौ बहत्तर में भी अगर इनको ये कॉन्फिडेंट होते कि हम दो सौ बहत्तर जीत रहे हैं तो नीतीश कुमार की जरूरत नहीं थी, उनको तो निपटाना था, खत्म करना था, उनकी राजनीति खत्म करनी थी।
हम्म।
और कहां आप जीवन दे रहे हैं सोलह सीट दे करके। तो ये एक एक फैक्टर है जो लेके आए बीजेपी लेकर के आई। तो एंटी इनकम्बेंसी नीतीश कुमार की जो गवर्नमेंट की एंटी इनकम्बेंसी है इतने बरसों की, वो भी आ गई। डबल इंजन की एंटी इनकम्बेंसी हो गई, सेंटर की दस साल की हो गई। तो जो दो तीन कारण हमको समझ में आ रहे हैं जिनसे ऐसा लग रहा है कि इस बार पूरा भगवा नहीं होने जा रहा है, न चौदह का रिपोर्ट, न चौदह का रिजल्ट रिपीट होने जा रहा है, न 2019 का।
अब हम चौदह और उन्नीस के रिजल्ट पर आते हैं। ये 2014 का रिजल्ट है, इसको हमने थोड़ा छोटे में रखा है, और 2000 ये उन्नीस का रिजल्ट है।
तो उस
हाँ।
तो ये 2014 में भी जो था वो तेईस सीटें थी बीजेपी के पास, बल्कि बीजेपी ज्यादा मजबूत स्थिति में थी उन्नीस के मुकाबले।
हम्म।
उन्नीस में आप देखिए उनको सत्रह सीटें हैं बीजेपी को, और उस समय तेईस सीटें थी। तो ये ये छह सीटें छोड़ करके, अपनी जीती हुई छह सीटें छोड़ करके जेडीयू ने, बीजेपी ने उस समय जेडीयू से तालमेल किया था 2019 में। अब इस बार फिर अलग हो गए थे नीतीश कुमार, उनको ले आया गया और वापस सत्रह सीट लड़ रही है बीजेपी। तो ये 100 परसेंट स्ट्राइक रेट इस बार भी बीजेपी एक्सपेक्ट कर रही है कि 100 परसेंट होगा तभी तो सत्रह बचेंगी, अगर 100 परसेंट नहीं हुआ तो
तो आप इस बार देख रहे हैं, इस बार हालांकि ये भी हुआ है कि जेडीयू और बीजेपी में सीटों का बंटवारा हो गया, सोलह जेडीयू एक सीट कम हुआ, बीजेपी सत्रह जितनी पिछली बार लड़ी पिछले चुनाव में, और बाकी पांच एलजेपी, एलजेपी की एक सीट कम हुई। एलजेपी मतलब चिराग पासवान फैक्टर।
चिराग पासवान।
यहां भी मोदी जी ने किया कि तीन साल तक चिराग के चाचा को मंत्रिमंडल में रखे और चिराग को किनारे किया, और जब लगा कि नहीं चाचा से काम नहीं चलेगा तो भतीजे को ले आए और चाचा को किनारे किया, चाचा का इस्तीफा हुआ। अब हम आते हैं कि वहां तो कम से कम सीटों का सब कुछ सामने आ गया। विपक्ष का अभी तक, विपक्ष मतलब मैं कांग्रेस और आरजेडी की बात करूंगा, उनकी तरफ से अभी कुछ क्लैरिटी नहीं है कि कितनी सीटों पर क्या एडजस्टमेंट होगा। एक खबर आ रही है शायद सात सीट कांग्रेस को मिले कुछ।
देखिए देखिए Ajit Anjum जी, उसमें क्या है कि विपक्ष ने अपने सारे पत्ते अभी छिपा करके रखे थे, अपने स्लीव्स में रखे थे, जिसको बोलते हैं, वो अपने स्लीव्स में रखे थे और वो इंतजार कर रहे थे कि एनडीए की चीजें फाइनल हो, क्योंकि पहले एनडीए में भी बहुत उलटफेर होने की संभावना थी, बहुत सारे बदलाव, सीटों की अदला बदली, ये सब चीजें चल रही थी।
हाँ,
तो अपोजिशन ने जो इंडिया ब्लॉक है उसने रोक रखी थी अपनी सीटें और अंदर अंदर उनकी बातें हो रही थी, अंदर अंदर सारे पत्ते बिछाए जा रहे थे, सब वो तैयारी हो रही थी। तो अब समय आ गया, एक तो चुनाव की घोषणा का इंतजार कर रहे थे और दूसरा एनडीए की सीट बंटवारे का। अब एनडीए का सीट बंटवारा भी हो गया, चुनाव की घोषणा हो गई, तो एक एक करके दाव अपने चलने शुरू कर दिए हैं इंडिया ब्लॉक की पार्टियों ने। उसी में एक दाव का आपने जिक्र किया, एक पप्पू यादव की पार्टी का जो मर्जर था, ये बात पहले से चल रही थी, ये अभी जाकर के हुआ।
उससे पप्पू यादव की पार्टी के मर्जर से कोई फायदा होगा इस तरह का कुछ?
बड़ा फायदा होगा, बड़ा फायदा होगा Ajit Anjum जी। देखिए ये वो पिछली बार का भी आप आंकड़ा देखें, उन्नीस का अगर आप देखेंगे, ये उन्नीस की, ये चौदह का देखें, चौदह में जो चौदह में जो चार सीटें आरजेडी की आपको दिख रही हैं यहाँ, ये चार सीट आप देखिए, ये चार सीटें आरजेडी की हैं।
हाँ हाँ हाँ, उन्नीस का ये है, ये चौदह का है, हाँ ये उन्नीस का है, हाँ। हम्म हम्म। हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ, चौदह में चार सीट आरजेडी, हाँ ठीक है, हाँ
ये चार सीटें हैं आरजेडी की, इसमें चार में दो सीटें ऐसी हैं जहां प्रत्यक्ष रूप से सीधे तौर पर पप्पू यादव असर रखते हैं। एक अररिया सीट है और एक मधेपुरा सीट है, इन चार में से।
हाँ। हाँ।
और दो जो सीट है, जो दो सीट और आरजेडी को मिली थी वो बांका और भागलपुर की सीट है, वो भी एक तरह से पूर्वांचल, मिथिलांचल, सीमांचल, आप जो कहें उसी इलाके में।
हाँ।
तो आरजेडी की चारों सीटें वहीं मिली थी जो 19 में जीरो हो गई,
हम्म हम्म
जो चार थी।
हम्म।
ये पप्पू यादव के आने से ये चार सीटें वापस आ सकती हैं। अभी हम लोग कोई भविष्यवाणी करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन चौदह में जो चार सीटें थी वो चार वापस आ सकती हैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा,
अब वो बांका भागलपुर हम लोग बाद में बात करेंगे। पूर्णिया डिवीजन जो जिस जहां से ये जिसको रिप्रेजेंट करते हैं पप्पू यादव, पूर्णिया डिवीजन में पूर्णिया है, अररिया है, किशनगंज है और कटिहार है।
हम्म।
और ये चार सीटें ऐसी हैं। और इन वो हम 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 जिस डिवीजन की बात कर रहे हैं, पप्पू यादव की बात कर रहे हैं, उसमें छियालीस प्रतिशत मुस्लिम आबादी है इस डिवीजन की इन चार लोकसभा सीटों पर, छियालीस प्रतिशत।
और सुपौल भी प्रभावित होने वाला इलाका है सटा। अच्छा, आप डिवीजन बात करें, हाँ ठीक है। हम्म हम्म अब हम सीटों पर आते हैं जरा। हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ
तो ये उस हम अभी ओवरऑल पप्पू यादव का असर आपने कहा ना, तो एक ये जो पूर्णिया है जहां से वो तीन बार एमपी रहे हैं, पूर्णिया से तीन बार वो रहे हैं, और सुपौल से उनकी पत्नी एमपी रही है लोकसभा में, और मधेपुरा से दो बार पप्पू यादव रहे हैं।
हाँ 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 हम्म
तो किशनगंज सीट हो गई, लोकसभा सीट के हिसाब से देखेंगे तो किशनगंज सीट है, पूर्णिया है, सुपौल है।
ये सामने है जैसे, हाँ अभी मैं आरजेडी पे आता हूं।
हाँ, ये जो आप अगर आरजेडी की बात करें इसमें ये ये, ये सीटें जो है जेडीयू की हैं।
नहीं, ये जो अभी तो मैं दे रहा हूं कि किसके खाते में कौन सी सीट है, कौन लड़ रही है।
अभी तो जेडीयू, हाँ, चूंकि ये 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 हम लोग अभी उस हिसाब से बात कर रहे थे कि जो 19 में जीरो हो गई आरजेडी, और उसके पहले के दो चुनाव में चार चार सीटें थी उसके पास, नौ में भी और चौदह में भी।
हाँ हम्म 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 हाँ हाँ
तो ये जो चार सीटें हैं ये सीमांचल के इलाके से वापस हो सकती हैं।
मतलब ये सीटें हैं जैसे इसमें मार्क करिए आप।
अब इसमें इसमें जदयू के खाते में वो जो सीटें हैं जो हम कह रहे हैं कि वापस हो सकती है, वो मधेपुरा है, उसमें आपकी ये कटिहार है, पूर्णिया है, बांका है और भागलपुर सीट होगी इसमें कहीं भागलपुर है।
हाँ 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 हम्म हम्म हम्म
ये ऐसी सीटें हैं, ये भागलपुर सीट, भागलपुर, मधेपुरा, बांका, ये आरजेडी जीती थी पिछली बार 2014 में, 19 में जीरो हो गए।
हाँ हाँ 2014 में, हाँ ठीक है, हाँ हाँ
तो ये पप्पू यादव के आने से ये सीटें इनके लिए आसान हो जाएंगी। आसान का मतलब यहां ये लोग कड़ी टक्कर देने की स्थिति में होंगे।
ये 2024 का है, दर्शकों को कंफ्यूजन ना हो।
ये
2024 में सीटों का जो एडजस्टमेंट हुआ है बीजेपी और जेडीयू और एनडीए के बीच, उसके हिसाब से 2024 की आ, के एडजस्टमेंट के आ, आ, ऐलान के बाद है। हाँ,
तो ये अब जैसे हम लोग अभी बात ये कर रहे थे कि जो अपोजिशन का है उन लोगों ने सीट बंटवारा अभी नहीं अनाउंस किया, अभी बातचीत चल रही है, उम्मीदवार पर बातचीत चल रही है, लेकिन उनके पत्ते खुलने लगे हैं। उसमें एक पत्ता पप्पू यादव का है जो सीमांचल की सात सीटों पर, जिसमें पूर्णिया डिवीजन की चार सीट हो गई, पूर्णिया, किशनगंज, कटिहार और अररिया, उसके अलावा मधेपुरा, सुपौल और खगड़िया, ये सात सीटें ऐसी है जहां वो प्रत्यक्ष रूप से असर डालेंगे।
हम्म हम्म हम्म
पूर्णिया डिवीजन में तो छियालीस प्रतिशत मुस्लिम वोट में अगर दस प्रतिशत यादव वोट जुड़ता है जो वो जोड़ सकते हैं, जिसमें सक्षम है, चूंकि अब वो laluyadav की पार्टी के साथ अलायंस में भी हैं, तो वो पूरी तस्वीर बदल सकती है उस इलाके की। हालांकि लोकसभा चुनाव में ये हम लोगों ने देखा है कि यादव का भी एक रुझान बीजेपी की तरफ रहता है, लेकिन इस इलाके में सिर्फ एक ही सीट होगी जहां बीजेपी यादव उम्मीदवार लड़ाएगी, और वो सीट होगी मधेपुरा की, जेडीयू लड़ाएगी।
हम्म। अ, कौन सी? आप आप जेडीयू, लेकिन हाँ, जे, मधेपुरा, मतलब आप कह रहे हैं कि सिर्फ मधेपुरा में जेडीयू का यादव उम्मीदवार हो सकता है।
हम मतलब एनडीए की बात कर रहे हैं, हाँ हाँ उम्मीदवार होगा इस इस डिवीजन में।
हाँ हाँ
तो उसका नतीजा ये है कि जो कास्ट के हिसाब से भी, जो अगर अपनी सत्ता में हिस्सेदारी के हिसाब से भी अगर यादव स्टैंड लेते हैं तो वो आरजेडी और कांग्रेस के साथ जा सकते हैं, क्योंकि वहां पप्पू यादव भी अब आ गए हैं।
हाँ।
तो ये इक्वेशन इन सात सीटों पर हमको लगता है कि एक पप्पू यादव के आने से इंडिया ब्लॉक का काफी अच्छी स्थिति हो गई है इन सात सीटों पर।
अब यहाँ बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि अरे पप्पू यादव आ गए तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, आ, मतलब अभी कोई सांसद भी नहीं है, वो 2014 में थे, 19 में हार गए, 2014 में आरजेडी के सांसद थे।
हाँ, नहीं है,
लेकिन अजीत द्विवेदी कह रहे हैं कि उससे उस इलाके में जो वो, अ, मधेपुरा, सुपौल या पूर्णिया और ये सब का इलाका, कटिहार, उस इलाके में प्रभावित करेंगे। ठीक है, अब बात आती है कि ओवरऑल हम समझने की कोशिश करें बीजेपी, देखिए लार्जर बात तो ये है कि बीजेपी को पिछली बार 17 सीटों पर लड़ी और 17 सीटें जीती, और 17 सीटें जो जीती बीजेपी बिहार में, अगर बीजेपी को ओवरऑल 303 सीटें हैं तो उसमें 17 बीजेपी की सिर्फ बिहार से आई।
बिल्कुल करेंगे।
उसी को समझने की कोशिश करें। और ओवरऑल हम बात करें एनडीए की तो 40 सीटें हैं, इसमें 39 सीटें एनडीए को आ गया। तो अब ये समझने की कोशिश करते हैं कि बीजेपी के लिए यहां क्या दिखता है, पहले हम इस पर बात करें और फिर देखें कि चुनौतियां कहां।
देखिए, जो जो अगर जेडीयू, बीजेपी और एलजेपी जो चिराग पासवान की पार्टी है, उसके बीच जो अलायंस हुआ है, इस बार उसमें दो नए प्लेयर जुड़ गए हैं उनके साथ जो पहले नहीं थे।
हम्म, हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा जुड़ गए।
ये, ये, ये चिराग पासवान, अ, को मिली हुई सीटें हैं।
हाँ, ये तो पांच सीटें हैं जो पिछली बार भी एलजेपी के पास थी, जीती हुई सीट थी।
हाँ, जो ठीक है, जो जीती हुई थी उसमें से एक इनकी कम हो गई और पांच मिल गई।
हाँ, तो ये पांच उनके पास ऑलरेडी थी, ये इसमें सीटों में उनकी सीट में बदलाव नहीं हुआ है, ये पांचों सीट वो लड़े थे।
हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है,
दो नए प्लेयर आए, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी, एक एक सीट दोनों को मिली है और वो दोनों सीटें गई हैं nitishkumar के खाते से निकली हैं, जेडीयू के खाते से निकली हैं, उनकी जीती हुई सीट।
एक एक सीट दोनों को मिली। हाँ हाँ, हम्म
काराकाट सीट उपेंद्र कुशवाहा के लिए और गया सीट जीतन राम मांझी के लिए।
हम्म
तो ये अलायंस है उनका कि सत्रह सीट बीजेपी, सोलह सीट जेडीयू, पांच सीट लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान की का खेमा और एक सीट उपेंद्र कुशवाहा, एक सीट जीतन राम मांझी। ये ओवरऑल तस्वीर है। अब इसमें जो चेंज हुआ है, जो बदलाव है, वो हम हम बताएं अगर आपको, तो एक सीट ये जो है नवादा, ये सीट पिछली बार लोक जनशक्ति पार्टी के खाते में थी, चंदन सिंह चुनाव जीते थे वहां, सूरज भान वहां के नेता हैं, वो वो भी सांसद रहे हैं तो, और पहले उनकी पत्नी मुंगेर से जीती थी।
हम्म हम्म चंदन सिंह है क्या ना? हाँ, कन्विक्टेड थे तो हाँ हाँ, वीणा, वीणा देवी, हाँ,
तो ये जो है ये सीट आई है एलजेपी से आई है बीजेपी के खाते में, और बीजेपी के खाते से एक सीट निकल के गई है जेडीयू के खाते में, क्योंकि जेडीयू की दो सीटें निकली हैं और उपेंद्र कुशवाहा जीतन राम मांझी को गई हैं, तो एक सीट कंपनसेट करनी थी उनको, तो बीजेपी ने अपनी सीट छोड़ी है शिवहर की, तो ये नवादा सीट उनके पास नई आई है।
हम्म हम्म श्योर, हाँ ठीक है, हाँ,
एक शिवहर सीट उन्होंने छोड़ी है।
हाँ।
अब अगर इनकी सीटों की, बीजेपी के अपने सीटों की बात करें तो इसमें अभी कोई बदलाव नहीं दिख रहा है हमको, कोई बदलाव नहीं दिख रहा है।
हाँ।
हाँ। इस पर हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट वो लोग चाह रहे हैं कि आ जाएगा, हाँ। लेकिन बदलाव ऐसा है, प्रॉब्लम कहाँ होगी कि जो दो सीटें इन्होंने जेडीयू को दी हैं, जो एक सीट दी है शिवहर और उसके साथ लगती हुई सीतामढ़ी की सीट है, वहां से दोनों सीटों पर दो वैश्य एमपी थे और उन दोनों की टिकट कट रही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये एक बड़ा भारी, अगर नॉर्थ बिहार की पॉलिटिक्स कोई भी समझता है तो उस, उस वो, वो इस बात को समझता है कि सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, ये वैश्य के लिहाज से कितना इंपॉर्टेंट इलाका है। रमा देवी शिवहर से एमएलए एमपी थी, उनकी टिकट कट रही है क्योंकि वो शिवहर की सीट ली है आनंद मोहन को देने के लिए, उनकी पत्नी को देने के लिए, लवली आनंद को।
लवली आनंद।
और सीतामढ़ी की सीट पर सुनील कुमार पिंटू इंपोर्टेड कैंडिडेट थे, बीजेपी से आके जेडीयू की टिकट पर लड़े थे, वो भी वैश्य थे, तो उनकी टिकट कटी है और देवेश चंद्र ठाकुर जो विधान परिषद के उपसभापति हैं उनको दे रहे हैं नीतीश कुमार। तो दो फॉरवर्ड आगे सीतामढ़ी और शिवहर पर दो वैश्य की टिकट कट गई और ये दोनों वैश्य ऐसे हैं जो चुप बैठने वाले नहीं है, खासतौर से रमा देवी, उनका पुरानी हिस्ट्री रही है, वो आरजेडी से भी एमपी रही है पूर्वी चंपारण सीट से, जिसका नाम पहले मोतिहारी होता था। तो अब ये गड़बड़ यहां हो रही है कि अभी बीजेपी ये समझ रही है कि हम सत्रह हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट करेंगे, शिवहर की टिकट काट करके बीजेपी ने अपनी पूर्वी चंपारण सीट को संकट में डाल दिया। ये सीट संकट में इसलिए आ गई।
तो एक तो वो हो गया, चलिए समझ गए।
हाँ
इसके अलावा बीजेपी मान रही है एक सत्रह जीत जाएंगे, लेकिन लगता क्या?
नहीं तो वही बीजेपी की सत्रह सीटों में अगर बात करें तो ये सीट तो संकट में आ गई आपकी, ठीक है, पूर्वी चंपारण की सीट संकट में आ गई।
हाँ ठीक है, पूर्वी चंपारण, हाँ हाँ हाँ
दूसरी सीट जो है जो संकट में आ रही है हमको दिख रहा है वो ये है कि ये सारण और महाराजगंज, ये दोनों सीटें जो हैं, सारण से laluyadav की जो बेटी है रोहिणी आचार्य, जिन्होंने किडनी दी थी laluyadav को, उनको उनके लड़ने की चर्चा है, वो आती हैं तो एक तो सिंपैथी फैक्टर होगा, और ये दोनों सीटें दो राजपूत एमपी हैं बीजेपी के।
हाँ। हाँ। हाँ।
देखिए ये भी समझने की जरूरत है कि इस दस इस सत्रह में दस पर बीजेपी के फॉरवर्ड एमपी हैं, जो अत्यंत पिछड़ी जाति की पॉलिटिक्स करती है उसके दस फॉरवर्ड है। एक वैश एक उसको सुरक्षित सीट है दलित की, जो सासाराम की सीट है, छेदी पासवान जहां से जीते हुए हैं, हाँ ये छेदी अभी छेदी पासवान है, और दो उनके यादव एमपी हैं, नित्यानंद राय उजियारपुर और दूसरे अशोक यादव मधुबनी।
मीरा कुमार, छेदी पासवान एक ऐतिहासिक सीट है। हम्म।
तो इसके बाद अति पिछड़ा के लिए इनके पास बहुत कम सीट बचती है जिसकी पॉलिटिक्स करते रहे। यादव इस इलाके में नहीं आ रहा है और यहाँ दोनों फॉरवर्ड कैंडिडेट हैं उनके। रोहिणी आचार्य के आने से ये सीट जो है सारण हमको लगता है कि मुश्किल में आएगी और इसके लिए इस इक्वेशन को ठीक करने के लिए यहाँ कैंडिडेट बदल सकती है बीजेपी। अभी भी जो बात चल रही है बीजेपी की, रमा देवी इफेक्ट को कम करने के लिए, जो वैश्य का इफेक्ट है उसको कम करने के लिए। और ये पाटलिपुत्र की जो सीट है, पाटलिपुत्र सीट है, पिछली बार चौंतीस हजार वोट से बीजेपी जीती थी, रामकृपाल यादव दो बार से जीत रहे हैं, दोनों बार मीसा भारती को हराया है उन्होंने। अगर इस सीट पर बीजेपी आरजेडी अपना कैंडिडेट बदल देती है, देखिए वो भाई वीरेंद्र के घर गए थे laluyadav, जाकर के मिले हैं, अगर वो ये पता नहीं है कि मीसा भारती के लिए फिर आशीर्वाद मांगने गए थे या नया कैंडिडेट वो दे रहे हैं, भाई वीरेंद्र को दे रहे हैं या रीतलाल यादव की बात चल रही थी। एक मेरी मेरी गट फीलिंग है जो हम राजनीति वहां की समझते हैं और जो इक्वेशन है, अगर परिवार से बाहर का कैंडिडेट laluyadav ने दिया तो ये सीट मुश्किल में आएगी। ये चौंतीस हजार वोट से जीती थी सिर्फ बीजेपी और दो बार की एंटी इनकम्बेंसी है रामकृपाल यादव के खिलाफ, दोनों सरकारों के खिलाफ। तो हमको हमारे हिसाब से अभी इस सत्रह में से पाटलिपुत्र सीट कठिन लड़ाई हो गई, पूर्वी चंपारण,
तो आप आप मैं मिटा के एक मिनट रुकिए, अब मिटा के मैं फिर से लिखता हूं कि आप कठिन सीट कौन कौन मान रहे हैं।
हाँ,
आप मान रहे हैं कि सत्रह में से पाटलिपुत्र एक सीट जो बीजेपी के लिए मुश्किल वाली सीट, हम ऐसे अगर लिख लें कि ये ये सीट मुश्किल वाली है।
पाटलिपुत्र, हम्म, एक सीट, हाँ मुश्किल है, हम्म, हम्म,
मुश्किल, क्या लिखने में दिक्कत हो रही है भाई, देखो एक मिनट, चलिए कुछ दिक्कत, और मेरा हाथ लग रहा होगा, ओके। मुश्किल वाली सीट जो है ये हो गई, ये हो गई पाटलिपुत्र और चंपारण नंबर दो, हाँ, हम्म, सारण, हाँ,
हाँ, पाटलिपुत्र, पूर्वी चंपारण नंबर दो, पूर्वी चंपारण, हाँ ये नंबर दो, फिर सारण नंबर तीन, ये तीन सीटें हो गई।
हम्म,
और उसके अगर महाराजगंज सीट पर भी कैंडिडेट अगर सेम रिपीट कर रही है तो वो संकट जो सारण का है वो यहाँ भी आएगा, ठीक है।
हाँ, इसका इफेक्ट इस पे भी आएगा, ठीक है, हाँ,
अब ये एक सीट है मधुबनी, हम ये हम जो पहली नजर में प्राइमरली लग रहा है कि बीजेपी के लिए इन चार सीटों पर मुश्किल हो रही है, मधुबनी सीट है।
हाँ, हाँ, हाँ,
देखिए हम कह रहे थे ना कि पर्दे के पीछे से आरजेडी कांग्रेस अपनी तैयारी कर रहे हैं। अभी जैसे चुनाव की घोषणा हुई वैसे अली अशरफ फातमी की वापसी हो गई मधुबनी। पहले लग रहा था मधुबनी से पिछली बार लड़े थे अब्दुल बारी सिद्दीकी, चुनाव हार गए थे, लेकिन उनको विधान परिषद भेजा है बीजेपी आरजेडी ने। अब उनकी जगह अली अशरफ फातमी आ गए हैं और ये कहा जा रहा है कि वो मधुबनी लड़ेंगे। यहाँ एक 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 अभी लड़ाई इसलिए इस लिहाज से देखिए कि अशोक यादव एमपी है बीजेपी की, यादव वोट अगर कुछ भी तोड़ते हैं laluyadav, अगर इस बार अपना वो आखिरी अस्तित्व की लड़ाई लड़ते हुए अगर ये बता करके कुछ इमोशनल करते हैं, कुछ भी वोट अगर वो काटते हैं तो ये सीट भी आएगी लड़ाई में।
ओके,
पप्पू यादव के आने से अररिया सीट भी आएगी लड़ाई में। यहाँ सरफराज अहमद, पिछली बार सरफराज अहमद लड़े थे, तस्लीम तस्लीमुद्दीन साहब के बेटे हैं।
हाँ,
और पिछली बार इस पूरे इलाके में Ajit Anjum जी ओवैसी ने अपने कैंडिडेट खड़े किए थे, ओवैसी के कैंडिडेट्स ने काफी वोट काटे थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो उस उस लिहाज से ये कह सकते हैं हम लोग कि पप्पू यादव के आने से और इस बार ओवैसी फैक्टर के न्यूट्रलाइज होने से इस बार ओवैसी को पिछली बार के जैसे वोट नहीं मिलेगा,
क्योंकि विधानसभा में भी पांच जीते जिसमें चार आरजेडी में चले गए, हाँ,
आरजेडी में चले गए। और इस बार पोलराइज्ड हो गया, बहुत ज्यादा पोलराइज्ड है चुनाव। पिछली बार इतना पोलराइज नहीं हुआ था चुनाव, किसी को ये नहीं लग रहा था कि अच्छा, किसी को ये भी नहीं लग रहा था कि बिहार में ऐसे रिजल्ट आ जाएगा, उनचालीस सीटें एनडीए जीत जाएगी। तो उस इस बार बहुत पोलराइज्ड है। तो ये अररिया सीट पर अगर वोट वो नहीं कटता है, कुछ ओवैसी का फैक्टर काम नहीं करता है और पप्पू यादव का फैक्टर कुछ भी काम कर जाता है, देखिए तो ये फंसेगा।
तो ये भी फंस सकता है,
ये प्रदीप सिंह यहाँ से एमपी हैं बीजेपी के, तो ये सीट भी अगर पप्पू यादव फैक्टर यहाँ काम करेगा तो ये सीट फंसेगी।
हाँ, हम्म,
तो अभी के हिसाब से तो इतनी सीटें हमको लग रही हैं कि
तो आप करें एक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन, ये हो गया चार, पांच, पांच हो गया।
और ये हो गया पांच, पाटलिपुत्र पांच हो गया।
तो पांच सीट पर आपके हिसाब से अभी फंसने वाली स्थिति बीजेपी को अभी दिख रही है।
अभी हमारे हिसाब से जो समीकरण बनाया है आरजेडी कांग्रेस ने, उसमें अपर हैंड उनका है।
हाँ, और भी है।
फंसने वाली सीटें तो और भी है। देखिए हर सीट पर लड़ाई होगी, एक एक सीट पर लड़ाई होगी।
हाँ।
इस बार सीट वार लड़ाई होनी है, रिजल्ट किस कुछ भी आ सकता है, चुनाव में कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकता है।
हाँ।
लेकिन अगर आप आरा में भी कैंडिडेट बदलने की बात है, आर के सिंह को हटाने की बात है, अगर आप हटाते हैं किसको ले आएंगे लड़ाई में?
हाँ। हाँ। हाँ।
पवन सिंह की बात चल रही है, कैंडिडेट आपको ढंग का नहीं मिल रहा है। पवन सिंह का नाम, एक एक व्यक्ति है पवन सिंह, भोजपुरी में अपने अश्लील गानों के लिए काफी मशहूर है, काफी मशहूर है वो।
हाँ, वो भोजपुरी सिंगर है, अश्लील गानों के लिए बहुत वायरल होते रहे। हाँ,
तो बीजेपी के तरफ से उनका नाम आरा सीट पर भी है, औरंगाबाद,
जो जिनका नाम बीच में आसनसोल से आ गया था, और हाँ हाँ, जब वीडियो आने लगा बीच में, हाँ।
और उन्होंने मना किया था चुनाव लड़ने से। अब बिल्कुल, तो उन एक व्यक्ति का नाम, बीजेपी के पास कैंडिडेट की कैसी कमी है या कितनी डेस्परेट है बीजेपी, आप इसको ऐसे समझिए कि तीन सीटों से नाम चल रहा है अकेले पवन सिंह का, कि पवन सिंह आरा भी लड़ जा सकते हैं, पवन सिंह औरंगाबाद भी लड़ सकते हैं, पवन सिंह सारण भी लड़ सकते हैं।
हाँ।
यह भी चर्चा एक आई थी, अब पता नहीं कितनी सही है, लेकिन ये चर्चा बीजेपी के सर्किल से है कि रूढ़ी की टिकट राजीव प्रताप रूडी की जगह पवन सिंह को लड़ाई।
हाँ। हम्म।
तो तीन सीटों पर उन एक व्यक्ति का नाम चल रहा है। तो अभी जहां जहां आप कैंडिडेट बदलते हैं, अगर बदलते हैं तो उन सब चीजों से कई जगह टकराव की स्थिति आएगी। बक्सर में अश्विनी चौबे के खिलाफ बहुत नाराजगी है, अब उसको कैसे बदलेंगे? सासाराम सीट बदलने की बात हो रही है छेदी पासवान की। तो अब इस तरह से हर सीट पर फंसेगी लड़ाई। कैंडिडेट आएंगे जब उनके और दोनों तरफ के पहलवान आ जाएंगे, महारथी मैदान में आ जाएंगे, तब हम लोग इस पर और बारीकी से बात कर सकते हैं।
तो अभी उसके हिसाब से, आपके हिसाब से ये पांच सीट या छह सीट तो आप क्लियर बोल रहे हैं कि बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल है, और बाकी भी कुछ सीट ऐसी हो सकती है कि कैंडिडेचर दोनों तरफ का अनाउंस हो जाए तो बीजेपी को मुश्किल हो।
मुश्किल सीट है, हाँ, जहां कांटे की लड़ाई हो जाए, हाँ आए तो लड़ाई हो,
भाई देखिए, वो होता है ना, beggars can not be choosers, जिसके पास कुछ था नहीं तो वही कुछ पा सकता है। इसलिए मैंने कहा कि आरजेडी जीरो सीट पिछली बार 2019 में जीती थी, उनचालीस में से उनचालीस सीटें एनडीए के पास थे, एक किशनगंज कांग्रेस जीती थी। उस हिसाब से ये कह रहे हैं कि बीजेपी के लिए पांच सीटें ये क्लियर कट दिख रही है, पांच क्या छह बल्कि, और कुछ और सीटों पर आपको लगता है कि यहां फाइट हो सकते हैं।
लड़ाई होगी, फाइट होगी, हाँ
तो उस हिसाब से देखो तो जैसे पहले लोग, बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि 2024 के चुनाव में अगर नीतीश और आरजेडी साथ रहे तो लग रहा था बीजेपी को 17 से 7 पे भी आ जाए तो कोई आश्चर्य नहीं, और भी कुछ दाएं बाएं हो सकता है। यही डर बीजेपी को रहा होगा modi जी शाह जी को, तभी वो लेकर आ गए नीतीश कुमार को।
हो सकता, बिल्कुल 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 लेके आए नीतीश कुमार, हाँ।
लेकिन नीतीश कुमार के आने के बाद भी ये 17 सीटों वाला स्ट्राइक रेट अभी नहीं कहा जा सकता है बीजेपी के लिए, मतलब नहीं कहा जा सकता, मतलब इसमें काफी नुकसान है।
देखिए ये नुकसान बीजेपी को है और हमको बीजेपी, अभी हम लोग जब आप जेडीयू का ये प्लेट ले आएंगे, हम लोग जेडीयू पर बात करेंगे, तो उसको अभी इनमें तो हमको लग रहा है कि ये
हाँ, जेडीयू पे आते हैं। हम्म, ये जेडीयू पे आ गए। हम्म,
ये जेडीयू की सीटें आ गई, इसमें भी लगभग उतना ही नुकसान हो सकता है एनडीए को, और उसके उसके कई कारण हैं।
हम्म हम्म
देखिए, जेडीयू को लेकर के बीजेपी के अंदर भी एक, एक कोई अच्छी धारणा नहीं है। बीजेपी के लोग भी, जो लोकल यूनिट है, बिहार प्रदेश के यूनिट हो या जिलों की यूनिट की बात आप करें, तो वो कोई खुश नहीं था, कोई नहीं चाहता था कि नीतीश कुमार वापस आए, क्योंकि काफी लोगों के अवसर खत्म होते नीतीश कुमार के आने से, जो हुए भी हैं। तो नीतीश कुमार के को लेकर के एनडीए, मतलब एनडीए के अंदर बीजेपी के लोगों में भी एक नाराजगी है। और आपको पता है कि लोजपा के साथ, खासतौर से चिराग पासवान के साथ संबंधों में कितनी कड़वाहट है नीतीश कुमार की, बहुत ज्यादा है। 2020 का चुनाव नीतीश कुमार को हराया था चिराग पासवान ने, उनकी 116 सीटों पर इन्होंने उम्मीदवार उतारे, जिसकी वजह से वो हारे थे, दो दर्जन सीटें लगभग। इसी का बदला लिया नीतीश कुमार ने, चिराग पासवान की पार्टी तुड़वाई, उनके चाचा पशुपति पारस के साथ पांच एमपी भेजे, अपने अपनी पहल पर।
पार्टी पे कब्जा हो गया, सिंबल मिल गया, चिराग पैदल हो गए।
बिल्कुल बिल्कुल,
बारह जनपद में रामविलास पासवान तीस साल से रहते थे, उनका सामान फेंक के बाहर सड़क पर कर दिया गया।
ये सब नीतीश कुमार की वजह से हुआ कि नीतीश कुमार के कारण तुरंत ही मंत्री बने पशुपति पारस, उनको लोकसभा में मान्यता मिली, बंगला खाली हुआ।
हाँ बिल्कुल। लेकिन इसका दूसरी भी बात कर सकते हैं, नीतीश कुमार के कारण ये हुआ, लेकिन उसके पहले जो चिराग पासवान नीतीश कुमार के उम्मीदवार को हराने के लिए उतरे, वो तो बीजेपी नेतृत्व की वजह से हुआ, हर सीट पर खड़े कर दिए और नीतीश कुमार लोएस्ट नंबर पर तैंतालीस बयालीस पे आ गए।
हाँ, वही किया, वही किया, उसी की वजह से था। चिराग पासवान के पीछे बीजेपी की ही शक्ति थी, उनके उम्मीदवार भी बीजेपी के थे, मैक्सिमम उम्मीदवार बीजेपी ने दिए थे अपने बड़े नेताओं को, रामेश्वर चौरसिया और राजेंद्र सिंह जैसा बड़ा नेता, ये लोग लड़े थे लोजपा के टिकट से।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो वो बीजेपी ने पहले किया, चिराग पासवान का इस्तेमाल किया। फिर नीतीश कुमार जब चिराग पासवान के पीछे पड़े तो बीजेपी साइलेंट हो गई, उसने होने दिया जो नुकसान होना था। अब फिर चिराग पासवान को लोग वापस ले आए हैं। तो ये चिराग पासवान वर्सेस नीतीश जो है वो बहुत ग्राउंड लेवल पर नीचे है, और इतनी कड़वाहट है कि चिराग पासवान के लोग, जो उनका कोर वोटर है, जो वोट है, जो पासवान का वोट है, वो भी और उनके समर्थक भी नीतीश कुमार को हरवाने की कोशिश कर सकते हैं। भीतरघात की बात हम कर रहे हैं। तो नीतीश कुमार ज्यादा,
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आप बोल रहे हैं। मतलब आप कह रहे हैं कि अगर मान लीजिए जैसे ये चिराग पासवान की पार्टी को पांच सीट मिली, एक इनका कम हुआ, तो आप ये कह रहे हैं कि चिराग पासवान और नीतीश में जो छत्तीस का रिश्ता था वो उसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि चिराग के वोटर सपोर्टर जो भी है वो जेडीयू का नुकसान करने की कोशिश करें अंदर खाने।
बिल्कुल हम यही कह रहे हैं, और ये होगा, ये होगा इसलिए क्योंकि नीतीश कुमार का दुर्भाग्य है कि कभी भी अलायंस पार्टनर का 100% वोट उनको नहीं मिलता।
हाँ।
ये रिकॉर्ड है। 2019 में भी देखिए एक सीट हारे तो नीतीश ही हारे, और उसके पहले आप देखिए 2015 का चुनाव जब वो आरजेडी के साथ लड़े थे तब भी नीतीश का स्ट्राइक रेट 71% था और laluyadav की पार्टी का स्ट्राइक रेट 80% था। उसके पहले जब वो बीजेपी के साथ लड़े विधानसभा तो बीजेपी का स्ट्राइक रेट 91% था और आर और नीतीश कुमार का स्ट्राइक रेट 83% था। तो ये स्ट्राइक रेट हमेशा नीतीश कुमार का कम इसलिए रहता है क्योंकि बीजेपी अपना वोट 100% ट्रांसफर नहीं करवाती है नीतीश कुमार, नहीं कराती है या नहीं होता है। बीजेपी के जो कोर वोटर हैं, सपोर्टर हैं, खासतौर से उसमें जो फॉरवर्ड का एक बड़ा वर्ग है, वो नीतीश कुमार के कैंडिडेट को वोट नहीं देता, बीजेपी के कैंडिडेट को दे देता है।
नीतीश को नहीं देता है। उसी तरह से चिराग पासवान का जो कोर वोटर है वो बीजेपी को दे देगा, चिराग पासवान की पार्टी को दे देगा, नीतीश कुमार को कम देगा। तो इसकी वजह से नहीं, इसको समझिए, इसको ये जेडीयू का जो नुकसान है वो बीजेपी से हमको ज्यादा दिख रहा है।
तो अब हम आते हैं, हाँ हाँ ठीक है, हाँ।
ओवरऑल हमको लग रहा है कि 10-12 सीटें ऐसी हैं जो इस बार नुकसान हो सकता है, 30 के नीचे आ सकता है एनडीए जो पिछली बार उनचालीस था, इनको नुकसान की संभावना इन दो कारणों से, जो बीजेपी के साथ जो कोर वोट नहीं करेगा, बीजेपी का कोर वोट टर्नअप नहीं होगा इनके लिए, और एलजेपी का भीतरघात जो है वो नुकसान करेगा। उसी तरह से जब आपका एलजेपी आएगा तब ये भी देखिएगा नीतीश कुमार के लोग भी, नीतीश कुमार के लोग भी, भी चिराग पासवान के उम्मीदवारों को हराने के लिए काम करें, वो भी होगा, भीतरघात दोनों लेवल पर होगा।
थोड़ा सा आप पीछे रहिएगा, हाँ। हाँ
अब इनका खाली अगर इनकी सीटें देखिए तो इनकी जो ताकत है नीतीश कुमार की, वो ताकत ये जो बिहार को जो समझते हैं जो लोग भी, उनको पता है कि ये, ये देखिए, ये, ये पूरा यहां से आप देखिए, ये, ये झंझारपुर, ये, ये मिथिलांचल हो गया, और यहां से देखिए सुपौल, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा, ये पांच सीटें जो है सीमांचल की हैं इनके पास, जहां पप्पू यादव आए हैं अभी।
सीतामढ़ी, झंझारपुर,
और ये यहाँ इनको हमेशा ज्यादा वोट मिलता है क्योंकि अति पिछड़ा का वोट इनके साथ जाता है इस इलाके का। जब दोनों अलग अलग लड़े थे 2014 में बीजेपी और जेडीयू, तो हर सीट पर, लगभग हर सीट पर एक सीट छोड़ दीजिए तो जेडीयू के कैंडिडेट को ज्यादा वोट आया था, बीजेपी से ज्यादा वोट जेडीयू को आया था इन तमाम सीमांचल के इलाके में। तो जब अलग अलग अकेले अकेले ये लोग लड़े थे, आरजेडी से ज्यादा आया था उस समय, माफ करिएगा। तो ये नीतीश कुमार का अपना, नीतीश कुमार का अपना वोट आधार है वहां इस इलाके में अत्यंत पिछड़ों का।
हाँ, जेडीयू सॉरी आरजेडी से, हाँ।
लेकिन उस पर अगर यादव नहीं आया और मुसलमान पूरी तरह से दूसरी तरफ गया तो इनकी ये पांचों सीटें बहुत मुश्किल में आएंगी। ये पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, सुपौल और मधेपुरा।
तो आप, हाँ हाँ हाँ, कांग्रेस के पास है किशनगंज,
किशनगंज तो ऐसे ही हारे हुए हैं ये, किशनगंज तो ऐसे ही हारे हुए हैं ये। चार सीटें जो है, हाँ चार सीटें जो है, सुपौल, कटिहार, पूर्णिया और मधेपुरा, ये चारों सीटें ऐसी हैं जहां इनके कैंडिडेट हार सकते हैं नीतीश कुमार के आरजेडी में के साथ कांग्रेस अलायंस में पप्पू यादव के आने से।
हाँ।
जो भीतरघात हो, बीजेपी की तरफ से हो, जिसकी तरफ से हो, वो इनके यहाँ ये मुश्किल करेगी, ये ये इलाका इनके लिए मुश्किल का हो गया। शिवहर इनकी सीट आ गई इनके पास, जो पहले रमा देवी की सीट थी। ये सीट हमको सबसे ज्यादा वल्नरेबल इस पूरे अलायंस में लग रहा है, क्योंकि लवली आनंद आकर के लड़ेंगी वहां से, और रमा देवी की टिकट कटी है और बगल के सीतामढ़ी में भी एक वैश्य की टिकट कटी है, तो ये ये सीट इनकी इनकी फंस रही है। सिवान में कैंडिडेट बदलने की बात ये लोग कर रहे हैं, कविता सिंह को पिछली बार दिया था और वो जीती थी।
अरे इतना कैसे आपको नाम हम, इसीलिए मैं इनको इनसे बात करता हूँ। एक एक सीट कौन है, कविता सिंह, सविता सिंह, ये फलां, ये हर सीट का जो उम्मीदवार, उसका दावेदार, प्रतिद्वंदी और वहाँ के समीकरण बहुत याद रहता है आपको।
हाँ, तो ये उनकी टिकट बाट बदलने की बात हो रही है, और टिकट बदलने की बात इसलिए हो रही है Ajit Anjum जी, क्योंकि इसके साथ आप देखिए तो मोतिहारी राजपूत कैंडिडेट है राधा मोहन सिंह एमपी, सिवान राजपूत कविता सिंह, सारण राजपूत राजीव प्रताप रूडी, महाराजगंज राजपूत जनार्दन सिंह सिग्रीवाल।
हाँ
तो एक लाइन से ये चार सीटें हैं। तो बीच की ये सीट हटाने की बात हो रही है कि एक राजपूत हटा करके, और नीतीश कुमार चाहते हैं कि रमेश सिंह कुशवाहा एक वहाँ वैश्य, मैं माफ करिए कुशवाहा नेता है कोई, उनकी बेट उनकी पत्नी लड़े वहां से, तो वो कोशिश हो रही है। अगर वो सीट बदलती है, अगर वो होता है उस तरह का, तो पता नहीं पिछड़ा और ये कितना पोलराइजेशन होगा, राजपूत वहां नाराज होंगे।
हम्म।
ठीक है, तो ये सिवान सीट कैंडिडेट अगर बदलते हैं तो संकट में आएगी उनकी। और भागलपुर सीट जो है ये चौदह में जीती थी आरजेडी, भागलपुर सीट पर बुलो मंडल, शैलेश कुमार हैं, बुलो मंडल जीते थे, उन्नीस में वो हार गए थे। लेकिन उसके बाद से ये भागलपुर पर कैंडिडेट, ये हमेशा वल्नरेबल सीट होती है, बहुत कम अंतर से जीत हार होता है। यहाँ शाहनवाज भी थे, वो भी हारे थे बहुत कम अंतर से, वो सिटिंग थे एमपी, वो हारे थे नौ में, चौदह में तो बहुत कम अंतर से हारे थे, दस हजार बारह हजार वोट से हारे थे।
हाँ, लड़े थे बेचारे।
तो ये जो सीमांचल और मिथिलांचल का जो पूरा इलाका है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये नौ सीटें तो ऐसी हैं जो सीमांचल और मिथिलांचल की हैं, और वहां एमओआई समीकरण भी काम करता है और दूसरे फैक्टर भी काम करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इनकी ये नौ सीटें ऐसी हैं, मुश्किल वाली सीट है इनकी।
तो आप बोल रहे हैं कि नौ ऐसी सीटें हैं जहां जेडीयू को नुकसान हो सकता है, हैं?
हाँ हाँ, जेडीयू का नुकसान ज्यादा इसलिए हम मान रहे हैं, अब ये हाँ, हो सकता है, हाँ भविष्यवाणी नहीं कर रहे हैं हम लोग, तो ये इसलिए मान रहे हैं क्योंकि उनके प्रति बीजेपी में भी नाराजगी है, बीजेपी के भी काडर में नाराजगी है और लोजपा के काडर में भी नाराजगी है।
हाँ, हो सकता है, मैं लिख रहा हूं क्योंकि कोई भविष्यवाणी हम लोग नहीं कर सकते। हाँ
ऊपर से नीतीश कुमार को लेकर के जो चर्चाएं हुई हैं, और ये संजोग देखिए कि बीजेपी के ही इकोसिस्टम ने सबसे ज्यादा उनके खिलाफ चर्चा चलाई, उनके उनको लेकर के जितनी तरह की चर्चाएं, चाहे उनके सेहत को लेकर के हो, उनके कामकाज को लेकर के हो, या उनके बार बार पलटने को लेकर के हो, ये बीजेपी के इकोसिस्टम ने बहुत प्रचार किया है। तो उससे उनको लेकर के एक निगेटिव जो है अभी तक नहीं खोला है उन्होंने, नहीं खोला है, तो ये वो भी एक फैक्टर है।
भाई सम्राट चौधरी तो मुरेठा बांध के ही घूमते रहे, अभी तक नहीं खुला है। हाँ। हाँ।
इसका मतलब कि अभी इसका तो मैसेज जा रहा होगा ना बीजेपी के जो बीजेपी के जो जो कोर वोटर हैं उनमें तो ये मैसेज जा रहा होगा कि अभी पगड़ी नहीं खुली है उनकी।
हाँ।
इसका मतलब कि दोनों में जो सीमेंटेड नहीं हुआ है अलायंस उस तरह का जिस तरह का पहले का था। तो वो ये नौ जो मिथिलांचल और सीमांचल की सीटें हैं जहां एमओआई का समीकरण बना, जहां पप्पू यादव आए, जहां वो लेके आए उनको
हाँ।
अपने अली अशरफ फातमी को, तो आरजेडी कांग्रेस का ये अलायंस आप सीमांचल में हमेशा ही लोग थोड़ा बेटर करते रहे हैं बाकी जगहों के मुकाबले, तो वही सीटें सब नीतीश कुमार के साथ है, वो सीट फंसेगी। अब इस पर ये सीट करिए, ये हमको लगता है आपके आसपास की सीट।
हाँ, मुंगेर में बड़ा इंटरेस्टिंग हो रहा है कि मुंगेर में जैसे आ, वो महतो साहब जो वहाँ के मुंगेर के हैं और जेल से निकले, कन्विक्टेड हैं, लेकिन अब उन्होंने शादी की अचानक और लग रहा है ललन सिंह को के लिए वो चैलेंजर की तरह वो आ सकते हैं।
हाँ, तो ये इस तरह का खेल पहले बिहार में हुआ था सिवान में।
हम्म।
इसी तरह से खरमास के समय जब कोई शादी वादी नहीं होती उस समय शादी करके और कविता सिंह को टिकट दिया गया था और वो जीत गए। सिवान में ये प्रयोग सफल हो गया था। सेम प्रयोग मुंगेर में हो रहा है कि अशोक महतो जो है वो सत्रह साल जेल में रहे, कन्विक्टेड हैं, और एक समय ऐसा था जब उस पूरे इलाके में जो खूनी रक्त रंजित जो लड़ाइयाँ चलती थी उसमें एक पक्ष ये होते थे, दूसरा पक्ष अखिलेश सिंह होते थे जो अखिलेश सरदार के नाम से ज़्यादा जाने जाते थे। इस बार उनकी पत्नी को टिकट देने की बीजेपी ने एक मंत्री बनाने की प्लानिंग की थी, वो एमएलए हैं अभी बीजेपी की, तो वो बनी नहीं, खैर आखिरी समय में उनका नाम कट गया। लेकिन ये मुंगेर वहां लड़ाई का इलाका रहा।
तो मुंगेर में भी मुश्किल मुश्किल मतलब पेच फंस सकता है, चूंकि ये महतों का भी एक अपना प्रभाव है, पिछड़ा अति पिछड़ा की गोलबंदी है।
पेंच इस तरह से वही वो ज्यादा फैक्टर करेगा, क्योंकि महतो तो पहले भी प्रगति मेहता को laluyadav लड़ाए थे, वो नहीं जीत सके थे।
हाँ हाँ हाँ, मैं तो पिछड़ा अति पिछड़ा की गोलबंदी हो सकती है।
लेकिन
ललन सिंह चूंकि अपर कास्ट हैं तो एक जातीय गोलबंदी हो सकती है ओबीसी वर्सेस।
अगर हम इस ये हाँ ये यही गोलबंदी है कि पिछड़ा बनाम अगड़ा, ये लड़ाई यहाँ बन सकती है इस सीट पर।
हाँ हाँ हाँ
और ये भी कहा जा रहा है वहां कि भूमिहार से मुक्त करना है मुंगेर को, और सारे पिछड़े एक साथ हैं।
हाँ।
वो इन्होंने नारा ये देना शुरू कर दिया है कि ऐसा कैसे होगा कि एक बार ललन सिंह जीतेंगे और दूसरी बार उनको हराने के लिए सूरजभान सिंह आएंगे और फिर तीसरी बार अनंत सिंह की पत्नी लड़ेंगी। तो ये ललन सिंह हो, सूरजभान हो, अनंत सिंह हो, इनसे मुक्ति दिलानी है और बहुजन को ले आना है। तो ये बहुजन के मसीहा के तौर पर और एक एक रोमांटिसाइज किया गया है अशोक महतो को, जो एक खाकी सीरीज आई थी, लोगों ने देखा भी होगा, वो बड़ी चर्चित सीरीज थी टेलीविजन की, उसमें जो ये किरदार है, मुख्य किरदार जो है वो अशोक महतो का ही किरदार है, जो जेल में रहे लंबे समय तक और एक उनको पिछड़ों के मसीहा के तरह पेश किया जाता है वहाँ। तो ये लड़ाई यहाँ मुंगेर में अगर अगड़ा पिछड़ा होता है तो ये पेच की सीट है,
तो मुंगेर भी पेचीदगी हो गई। तो इस हिसाब से देखें तब तो जेडीयू के लिए सबसे बुरी खबर इस चुनाव में हो सकती है।
सबसे ज्यादा हो सकता है, हो सबसे ज्यादा, चूंकि उनकी सीटें ज्यादातर सीटें वल्नरेबल हैं, ज्यादातर सीटें।
हाँ
अब नतीजा क्या होगा हम लोग नहीं कह सकते हैं, लेकिन ज्यादातर सीटों पर बड़ी वो लड़ाई होगी कांटे की। और ये ये tejashwiyadav और laluyadav दोनों ने योजना बनाई है। कांग्रेस के साथ सीट बंटवारे में दिक्कत भी इसी वजह से आ रही है क्योंकि laluyadav चाहते हैं कि हम ज्यादातर उन सीटों पर चुनाव लड़ें जहां nitishkumar है।
हाँ, तो मुझे स्कोर सेटल करना है कि nitishkumar को मजा चखाना है या चूंकि गच्चा दिया।
हाँ, हाँ, और वो थोड़ा वल्नरेबल भी है, थोड़ा वल्नरेबल भी है, वहां जीत के चांसेस ज्यादा है nitishkumar के यहाँ लड़के, तो आरजेडी चाहती है कि हम लड़ें।
हाँ, वल्नरेबल भी है। हाँ।
तो इक्वेशन इस मतलब सीटों का बंटवारा इसलिए भी रुका हुआ है। जैसे पूर्णिया पहले कांग्रेस के उसमें नहीं था, लेकिन अब पप्पू यादव आ गए।
हम्म
पहले जो कांग्रेस की सीटें जानी थी उसमें सीटें थी उनके पास कि औरंगाबाद हो जाएगा, सब लोग जानते थे कि निखिल कुमार की सीट है, उनको लगता था कि सासाराम हो जाएगी सीट, मीरा कुमार की सीट है, तो सुपौल कांग्रेस में रंजीत रंजन रही हुई हैं, तो ऐसी ही सीटें थी।
हम्म हम्म
मधुबनी शकील अहमद थे, तो वहां या तो मिथिलांचल में एक दो सीट, दो तीन सीट सीमांचल में, इस तरह की सीटें कुछ चल रही थी कि कांग्रेस को ये ये सीटें मिलेंगी।
लेकिन अब सीटें नई मांग रही है कांग्रेस पार्टी, इसकी वजह से रुकी। और उसका कारण यही है कि जीतने की संभावना उन सीटों पर ज्यादा दिख रही है जो नीतीश कुमार की है। वहां आरजेडी ज्यादा सीट लड़नी लड़ना चाह रही है, उसमें पूर्णिया एक कांग्रेस की तरफ जा सकती है सीट अभी ए, वो मांग रहे हैं, ये इस वजह से थोड़ा पेच फंसेगा।
तो कांग्रेस शायद सात सीट पर दावेदारी है कांग्रेस की,
नहीं, कांग्रेस की दावेदारी नौ सीट पर है, जो पिछली बार नौ सात पर बात बन सकती है।
सात पे शायद बात हो सकती है, ऐसा कुछ है क्या? हाँ
पिछली बार नौ सीटों पर लड़ी थी कांग्रेस, नौ लड़ी थी और आरजेडी जो है वो उन्नीस सीटों पर लड़ी थी। तो आरजेडी इस बार थोड़ी ज्यादा सीटें लड़ना चाह रही है,
नहीं, वो एक ऐसा भी लगता है कि भाई 2000 जो बीस में इलेक्शन हुआ बिहार, हाँ 2020 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को 70 सीटें दी और स्ट्राइक रेट बहुत कम था, 19 सीटें जीती। तो शायद ये भी हिसाब किताब हो रहा है कि इस बार कांग्रेस को थोड़ा कम सीटें मिले, मतलब हाँ हाँ हाँ
ये इसी वजह से इसी वजह से कि स्ट्राइक रेट कांग्रेस का अच्छा नहीं होता है। लेकिन आप लोकसभा चुनाव में देखिएगा तो हमेशा कांग्रेस की परफॉर्मेंस बेटर होती है। असेंबली में लोग छोड़ते हैं, असेंबली में कांग्रेस को थोड़ी थोड़ा कम वोट आता है, वो हम कई जगह देख सकते हैं। दिल्ली में भी आपने देखा, लोकसभा में केजरीवाल से ज्यादा, आम आदमी पार्टी से ज्यादा वोट कांग्रेस को आया था लोकसभा में 2019 में। तो लोकसभा में चूंकि नेशनल इलेक्शन है तो नेशनल पार्टीज को लोग तरजीह देते हैं, तो कांग्रेस इस आधार पर नौ सीट मांग रही है।
हम्म।
लेकिन अब सात पर सेटल हो, आठ पर हो, सात पर हो,
तो मान लो ये होगा कि सात के आसपास कांग्रेस और, और
और चार, तीन या चार सीटें जो है लेफ्ट को देनी है।
होगा, और इसके बाद मुकेश सहनी और हाँ,
अभी जो सहनी आते हैं तो तीन सीटें उनको, और जो सीट बचती है वो बाकी आरजेडी के के खाते में जाएगी। हम ये मान के चले कि
तो आरजेडी मान लीजिए 26-28 सीटों के आसपास लड़ेगी, हाँ 25 प्लस ही होगी आरजेडी लड़ेगी।
मांग, हाँ, पच्चीस छब्बीस सीटें तो निश्चित रूप से अभी लग रहा है वो आरजेडी के लड़ने की बात अभी हो रही है।
हाँ
और एक सीट ऐसी होगी, वो अभी हम लोग लोजपा की बात आएगी तो उस पर करेंगे, लेकिन अब इसमें जो कांग्रेस सीटें लो अभी ना मांग रही है, जो नई सीटें कांग्रेस मांग रही है, इसकी वजह से वो पेच थोड़ा सा रुका हुआ है।
हाँ।
कांग्रेस अपनी ट्रेडिशनल सीटें नहीं मांग रही है।
हाँ।
कांग्रेस की ट्रेडिशनल सीटों में आप देखिए, कांग्रेस अपने ट्रेडिशनल सीट में जैसे वो नहीं मान रही है, सासाराम की सीट जो है अब सात बीजेपी के पास है वो सीट, छेदी पासवान है, लेकिन मीरा कुमार नहीं चाहती हैं कि वो सीट लड़े, वो अपने बेटे को लड़ाना चाहती हैं काराकाट सीट से।
हाँ। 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 हाँ।
उनके हस्बैंड कुशवाहा समुदाय से आते हैं, तो वो काराकाट सीट पर अपने बेटे को लड़ाना चाह रही हैं, जबकि काराकाट सीट को लेकर के आरजेडी का है कि वो आरजेडी का कैंडिडेट लड़ेगा। तो पूर्णिया को लेकर के भी ये है, यहाँ भी कम भीतरघात नहीं, ऐसा नहीं है कि आरजेडी कांग्रेस अलायंस में सब कुछ ठीक ही है, यहाँ भी है। अब पप्पू यादव के आने के समर्थक नहीं थे अखिलेश प्रसाद सिंह जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो विरोध कर रहे थे उनका, वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी नहीं रहे जब ये जब जब उनकी बातचीत हुई, तो इधर भी है। लेकिन ओवरऑल मिला कुल मिलाकर के जेडीयू की 16 सीटों में ज़्यादा सीटें वल्नरेबल हैं, आरजेडी भी ज़्यादा लड़ना चाह रही है यहाँ और कांग्रेस भी ज़्यादा लड़ना चाह रही है। अब देखिए उसमें कैसे बंटवारा होता है।
तो ये जेडीयू की स्थिति जो अजीत द्विवेदी जी कह रहे हैं, और आपने इतनी देर में समझ गए होंगे आप भी दर्शक के तौर पर कि कितनी बारीकी से उस इलाके के समीकरण, स्थानीय नेता और जो भी वहाँ का पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है सियासी, उस पर इनकी नज़र होती है। रहने वाले बिहार के ही है ना,
हाँ हाँ जी, बिहार के हैं, चंपारण के हैं, और जिस चंपारण की सीट के बारे में हमने बताया आपको।
चंपारण के, हाँ। तो दिल्ली में वैसे रहते हैं, रहने वाला मैं भी बिहार का हूँ, लेकिन जानकारी में इनकी तुलना में बहुत ज़ीरो हूँ।
नहीं नहीं, आप अगर लोक जनशक्ति पार्टी का ले आएंगे तो हम लोग उनकी पांच सीटों पर फिर चर्चा करेंगे।
बहरहाल तो ये हाँ, अब लोक जनशक्ति पार्टी पर आते हैं। ये एलजेपी का है डेटा, मतलब डेटा नहीं, मतलब जो सीटों का एलजेपी का इस बार का हिसाब किताब है, जो सीटें एलजेपी को खाते में जा रही हैं या एडजस्टमेंट में जो एलजेपी को मिला है, ये ये एलजेपी का। अब एलजेपी को पिछली बार छः सीटें मिली थी गठबंधन में 2019 में, और छः पर एलजेपी जीत गई थी। लेकिन बीच का झगड़ा शुरू में हमने जिक्र किया, अब चिराग पासवान फिर से एक बार एनडीए का हिस्सा उस तरह से बने, चाचा आउट हो गए और एक सीट उनकी कम हुई लेकिन पांच मिली। अब इस पर आते हैं हम एलजेपी, और हम अभी ये समझने की कोशिश कर रहे हैं, बार बार हम जेडीयू और बीजेपी के प्रोस्पेक्टिव से विश्लेषण इसलिए कर रहे हैं, आरजेडी और कांग्रेस का अभी सीट एडजस्टमेंट का फाइनल नहीं हुआ है, उम्मीदवारों का भी फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन चूंकि स्ट्राइक रेट के हिसाब से 40 में उनचालीस सीटें पिछली बार एनडीए गठबंधन को मिला था, तो इसलिए बेंचमार्क वही उनचालीस है कि वहां उनका कितना कम हो सकता है, और उसी से बहुत कुछ तय होगा, 400 पार या दो सौ बहत्तर पार या दो सौ बहत्तर के नीचे। इसलिए हमारे सामने जो पैमाना है वो जेडीयू, बीजेपी और उनके गठबंधन घटक हैं। जी,
अब ये पांच सीटें मिली इनको, और ये बड़ी दिलचस्प जान समझने की जरूरत है बिहार की पॉलिटिक्स के हिसाब से कि इसमें हाजीपुर,
हम्म, एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी, मैं इसको यह करता हूँ। हाँ, हम्म, हम्म,
हाजीपुर, समस्तीपुर, जमुई, ये तीनों सुरक्षित सीटें हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व सीटें हैं तीन। पूरे बिहार की चालीस में से छह सीटें रिजर्व हैं, उसमें तीन रिजर्व सीटें देखिए चिराग पासवान की पार्टी को मिली है। मतलब एक ही पार्टी को तीन रिजर्व सीटें मिली। इसका मतलब कि बीजेपी ने इनको लिया है साथ में, तो एक स्टैब्लिश करने की कोशिश की है कि ये दलित अनुसूचित जाति की पार्टी के तौर पर। नीतीश कुमार के पहले दो सीटें थी सुरक्षित, एक सीट उनसे ले ली गई जो गया की सीट है, वो लेकर के जीतन राम मांझी को चली गई। तो अब बीजेपी के पास एक सुरक्षित सीट सासाराम, नीतीश कुमार के पास एक सुरक्षित सीट गोपालगंज, और इनके पास तीन अकेले, पांच में से तीन।
और इनके पास तीन सुरक्षित सीट मिले हम्म,
अब इनकी मुश्किल एक तो पहले हम बता चुके कि एक मुश्किल तो इनके साथ ये है कि अगर नीतीश कुमार के लोग बिट्रेयल का बदला लेते हैं, इनकी इन्होंने जो 2020 में नुकसान पहुंचाया था उसका बदला लेते हैं, अगर जेडीयू का तंत्र जो है ऐसा बहुत मजबूत तंत्र नहीं है उनका, लेकिन अगर वो मैसेज करता है नीचे अत्यंत पिछड़ों के बीच में या नीतीश कुमार की अपनी कम्युनिटी के बीच में कि इसका
कि इसका नुकसान हो, क्योंकि जेडीयू चाहेगा कि हमें जितना मिले सो मिले, लेकिन इसका नुकसान हो।
हाँ, इसका नुकसान इसका नुकसान है, तो ये मैसेज होता है अगर तरफ से उनके लिए होगा, तो ये अगर नीतीश कुमार की अपनी कम्युनिटी में जाता है, जो खासतौर से जो बीजेपी भी मान रही है कि कुर्मी और धानु, ये वोट ऐसा है जो एकदम उनके डिक्टेट पर, उनकी आवाज पर जाएगा, वो वोट अगर इनको नहीं मिलता है तो उसका नुकसान होगा इनको।
हाँ, और सेम चिराग की तरफ से भी होगा। हाँ, हाँ, हम्म।
दूसरा नुकसान नुकसान क्या हमको लग रहा है कि ये तीनों सीटों पर जो हमारी जानकारी है उसमें यह है कि ये पासवान ही लड़ाने जा रहे हैं।
अच्छा, ये भी वैसे दर्शकों को पता होगा कि जमुई से अभी जो सांसद हैं चिराग पासवान, जमुई से ही सांसद हैं।
हाँ।
और ये जो सीट है हाजीपुर, ये बहुत ही परंपरागत सीट रही है पासवान की, रामविलास पासवान की। शायद नौ बार यहाँ से सांसद रहे, बीच में हारे भी थे रामसुंदर दास से शायद, अगर मुझे ठीक याद है।
बिल्कुल, एक बार हारे थे रामसुंदर दास,
और सतहत्तर में तो रिकॉर्ड तोड़ विक्ट्री हुई थी, लेकिन अभी यहाँ से उनके चाचा पशुपति कुमार पारस सांसद हैं।
और समस्तीपुर से भी पासवान परिवार लड़ता जीतता रहा है, रामचंद्र पासवान जो रामविलास के छोटे भाई थे, और उसके बाद उस समस्तीपुर रोसड़ा आसपास के इलाके में उनका प्रभाव, प्रिंस अभी सांसद है, जो रामचंद्र पासवान के बेटे चिराग के चचेरे भाई रामविलास पासवान के भतीजे।
सांसद है।
अब आते हैं आगे।
तो अब ये हम लोग जो ये चर्चा कर रहे हैं, इनकी पांच सीटें, एक तो वल्नरेबल होने का कारण बताए, जेडीयू का भीतर भीतरघात हो सकता है।
हाँ,
दूसरा, ये हाजीपुर सीट पर ये जाएंगे लड़ने चुनाव। चिराग पासवान का कहना है कि वो हाजीपुर लड़ेंगे, वो परंपरागत सीट है। और पशुपति पारस का कहना है कि हम यही यही इसी सीट से लड़ेंगे, हम सिटी लिंक है।
तो चाचा भतीजे में टकराव हो सकता है।
चाचा भतीजे में टकराव होगा और अलायंस भले नहीं हो आरजेडी और आरजेडी के साथ पशुपति पारस की जो पार्टी है लोक राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, उसका अलायंस नहीं भी हो तब भी ऐसा लग रहा है कि पशुपति पारस साझा कैंडिडेट होंगे अपोजिशन के, हो सकता है हाजीपुर सीट पर वो साझा कैंडिडेट होंगे।
हाँ, अच्छा ये हो सकता है। हाँ हाँ, अब देखिए क्या राजनीति है।
तो जैसे वो साझा कैंडिडेट
पशुपति कुमार पारस अभी दो दिन पहले तक, परसों ही मैंने वीडियो किया भी था, यूज एंड थ्रो की जो मोदी जी की पॉलिटिक्स है कि पशुपति कुमार पारस 2021 से अभी परसों तक मोदी सरकार में केंद्रीय मंत्री थे, और उसके बाद जब चाचा को किनारे लगाकर भतीजे को पांच सीट का ऐलान कर दिया बीजेपी ने, तो फिर पशुपति कुमार पारस ने इस्तीफा दिया। अब इस्तीफा दे के चाचा बैठे हैं तो यहाँ गठबंधन हो सकता है, उनको एक सीट दे, सिर्फ इसलिए कि भाई चलो हाजीपुर में किसी ढंग से डेंट पहुंचाए, क्योंकि हाजीपुर में पासवान वोट भी है और रामविलास पासवान की एक विरासत भी है।
लड़ाई हो, हाँ हाँ, ट्रेडिशनल उनकी उनकी विरासत है और उन्होंने काफी काम किया हाजीपुर में, हाँ, उनकी वजह से लोग जानते हैं जानते हैं, हाँ, और उन्होंने काम भी किया।
हाँ, काम भी किया, लोग हाजीपुर को उनकी लोकसभा क्षेत्र की वजह से जानते भी हैं। हाँ
वो मुख्यालय रह गए रेलवे का, जब रेल मंत्री थे वहाँ उन्होंने काफी चीजें की हुई हैं।
हाँ,
तो ये इस सीट पर जब पशुपति पारस लड़ेंगे और अगर इमोशनल कार्ड वो खेलते हैं कि भाई हमारे राम थे भाई हमारे और वो हमको देके गए थे ये सीट, और चिराग जो अपना बेटा है उनको तो उन्होंने जमुई दिया था, हमको हाजीपुर देके गए थे, और ये सही भी है कि रामविलास पासवान ने अपनी सीट छोड़ करके और पशुपति पारस को लड़ाया था, तो एक इमोशनल कार्ड है। और आप समझिए कि वहां जितना पासवान वोट है, जिस तरह का उसका आधार है, वैसा ही आरजेडी का भी बहुत आधार है उस इलाके में। दियरा का बड़ा इलाका इसमें आता है जहां यादव आबादी भी बहुत है। अगर वो ट्रांसफर होता है वोट वोट पशुपति पारस अगर लड़ते हैं वहां और साझा उम्मीदवार होते हैं, तो ये लड़ाई भी बहुत दिलचस्प हो जाएगी इनकी। चिराग पासवान के लिए बहुत ऐसा नहीं होगा कि केक वॉक है, हाँ, जैसा पहले होता रहा है।
केक वाक होगा। हाँ,
और पिछली बार की तरह इन तीनों सीटों पर जो दलित लड़ेगा वो पासवान ही लड़ेगा।
हम्म हम्म
बीच में एक बात की चर्चा हो रही थी कि जमुई से कोई अति पिछड़ा लड़ा, अत्यंत महादलित लड़ाया जाए, ताकि ये न लगे कि एक ही मतलब अनुसूचित इसमें तो टोटल 20% के करीब आबादी है बिहार में दलित आबादी, और उसमें पाँच ही प्रतिशत के करीब पासवान आबादी है, बाकी पंद्रह प्रतिशत अन्य दलित हैं।
हम्म हम्म
तो कोई अन्य दलित लड़ाए, ये एक प्लानिंग हो रही थी। अगर अन्य दलित को कोई टिकट नहीं देते हैं, चिराग पासवान की तरफ से नहीं मिलती है कोई टिकट, तो फिर आप समझिए कि बीजेपी के पास भी एक जो सीट है छेदी पासवान की ही सीट है, तो चार पासवान हो जाएंगे। ये एक तरह का इम्बैलेंस होगा। जो नॉन पासवान जो दलित जातियां हैं उनमें कांग्रेस और आरजेडी अपनी तरफ से कुछ उसका वोट हासिल कर सकती हैं। ये एक संभावना हमको दिख रही है, जिससे ये तीनों सीटें, तीनों सुरक्षित सीटें हैं। इसमें हाजीपुर पर एक अलग कारण है, ये दो सीटों पर ये देखना, एक सीट के लिए ये चर्चा है कि वो अपने बहनोई को लड़ाना चाह रहे हैं चिराग पासवान, तो और तीसरी सीट वो किसको लड़ाते हैं? ये तीनों पासवान अगर लड़ाते हैं तो अन्य जो गैर पासवान दलित वोट है वो भी थोड़ा डेंट होगा, थोड़ा क्या काफी डेंट होगा। यहाँ पशुपति पारस उनको डेंट करेंगे। ये तीन सीटों का तो हिसाब ये है।
तो यहाँ आपको लगता है, अगर हम इसकी बात करें फिर से, कि यहाँ आपको लग रहा है कि जो जितनी सीटें मिली है उसको चिराग को, उसके हिसाब से तीन सीटों का यहाँ नुकसान हो सकता, मतलब तीन सीटों पर टक्कर है।
हम्म। नहीं, सीट लड़ाई पांचों सीटों पर है अजीत अंजुम जी, पांचों सीट पर।
हाँ अच्छा।
हम ये कह रहे हैं कि खगड़िया की सीट जो है, इनकी सीटिंग एमपी जा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
इस सीट पिछली बार उन्होंने महबूब अली कैसर को दी थी और वो चुनाव जीत गए थे।
हाँ।
अब इस बार महबूब अली कैसर आउट है। आउट इसलिए है क्योंकि चिराग पासवान ने एक चीज अनाउंस की है जो जिसके जिसके लिए उनकी पार्टी पहले बड़ी बदनाम रही है कि टिकट बेचते हैं वो लोग। तो उन्होंने कहा है कि बेचेंगे नहीं टिकट, न बेचेंगे न किसी गद्दार को देंगे। तो गद्दार का मतलब जो इनके चाचा के साथ चले गए थे लोग, तो उनको नहीं देंगे टिकट। तो उसमें है कि महबूब अली कैसर चाचा के साथ चले गए थे, अब उनको सीट नहीं मिल रही है। लेकिन ये संभव है कि अगर उनको इधर से सीट नहीं मिले तो उनको उधर से सीट मिल जाए, क्योंकि महबूब अली कैसर का बेटा जो है वो आरजेडी से एमएलए है।
अब ये बताइए, जैसे सही आपने एक पॉइंट कहा, तो फिर तो चूंकि इसमें एक चिराग हो गया, चार दूसरे हैं जिनको टिकट देंगे, उनको तो देंगे नहीं जो सबके सब पशुपति कुमार पारस के साथ चले गए, तो एक स्थानीय लेवल पे वो भी तो एक अनरेस्ट खिलाफ होगा कि भाई जो सांसद रहा ठीक ठाक मार्जिन से देख रहा हूं जीता, और आप टिकट काटोगे चूंकि आप नया कैंडिडेट दोगे, तो पहली बात कि नया कैंडिडेट कौन हो, और दूसरी बात कि अब मान लो प्रिंस जो चचेरा भाई है वही कुछ खिलाफत करेगा या खड़ा हो जाए किसी ढंग से।
हम्म। हाँ, उनको नहीं देना, नहीं उनको नहीं देना। फैक्टर होगा, बिल्कुल फैक्टर होगा। हम्म। भाई हाँ, वहां पशुपति पारस भी करेंगे, क्योंकि वो प्रिंस उनके साथ थे, प्रिंस पासवान पशुपति पारस के साथ थे, तो वो परिवार का झगड़ा होगा दोनों सीटों पर।
हाँ। हाँ वही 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 जो उनके साथ गए। हाँ हाजीपुर हाजीपुर और समस्तीपुर।
यहाँ यहाँ तो खुद ही लड़ेंगे पशुपति पारस, और यहाँ भी परिवार के लोग विरोध करेंगे, बटेंगे।
हाँ और हाजीपुर का थोड़ा असर वैशाली चूंकि जिला है तो यहाँ भी थोड़ा जिला वैशाली है, मुख्यालय हाजीपुर में।
एक ही जिला, हाँ यहाँ भी होता है, होता है। हाँ, अब ये सीट छोड़ के जाएंगे चिराग पासवान, तो छोड़ के जाने का भी एक इम्पैक्ट होता है।
हम्म
आप दस साल रहे, हाँ हाँ हाजीपुर, तो वो भी एक इम्पैक्ट करेगा।
वहां अगर कोई होगा कि भाई देखो छोड़ के आज जमुई से चला गया हाजीपुर,
यहाँ
तो इसका मतलब आपके हिसाब से चिराग के लिए पांचों सीट पर फाइट है।
है, फाइट है।
हम्म
खगड़िया अगर कैंडिडेट फिर यहाँ आ गए महबूब अली कैसर अपोजिशन के साथ थे, और ये सीट वो है जहां ये मुकेश सहनी भी मैटर करेंगे इस खगड़िया सीट पर।
हाँ। हम्म हाँ। पांच सीटों पर टक्कर है, सभी पर।
पांचों पर टक्कर है, सभी पर टक्कर है।
हाँ।
ये वैशाली में हम ये सुन रहे हैं, अभी हम लोग कुछ भी कंफर्म नहीं कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
यहाँ से वीणा सिंह एमपी थे इनकी, राजपूत समुदाय समाज से आती हैं, उन वो भी चली गई थी पशुपति पारस के साथ, तो हो सकता है कि उनको भी सीट न मिले।
हाँ।
ये वैशाली वहां से कैंडिडेट काटेंगे, ये दूसरा लड़ाएंगे।
हम्म
अब ये देखना है कि राजपूत ही होता है क्या। अगर राजपूत कैंडिडेट आता है वहां तो आरजेडी एकमात्र भूमिहार लड़ाने की जो सोच रही है वो वैशाली लड़ा सकती है।
हम्म
अब ये इस तरह की चीजें यहाँ हो रही हैं, मतलब ऐसी चीजें हो रही हैं जो हम्म।
हम्म अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। फिर देखिए हम वापस फिर उस डेटा पर आते हैं, हम यहाँ जहाँ थे जितनी बात आपने कही, तो उस हिसाब से अगर देखते हैं अजीत जी, फिर तो ये स्थिति हो रही है कि अगर हम देखें तो इस बार अगर पिछली बार अगर वहाँ 40 में से उनचालीस सीटें अगर एनडीए जीतती तो आप आप बता रहे हो कि बीजेपी को नुकसान हो सकता है। शुरू में आपने बताया कि 10 नुकसान मतलब 10 सीटों पर बीजेपी की कड़ी टक्कर है, 10 से ज़्यादा ही शायद आपने बताई।
नहीं, बीजेपी की छह सात छह सीटें बताई हमने, छह सीट ऐसी जहां प्राइमरली लग रहा है कि वो ए,
हाँ हाँ सॉरी, जेडीयू की बताई आपने, जेडीयू की बताई 10, सॉरी इसको दोबारा करते हैं।
हम्म
आपने बताया कि जेडीयू की बीजेपी की 6-7 सीटों पर टक्कर है, हाँ
और जेडीयू की दस के करीब और चिराग की सभी पर है,
6 से 7, जेडीयू की 10 सीटों पर बताया आपने कड़ी टक्कर है, और चिराग की अगर देखें तो पांचों सीटों पर।
सभी पांच सीटों पर,
तो इसका मतलब तो ये हो गया कि आ, मामला बहुत टाइट है।
हाँ बीस सीटों पर कम से कम चालीस की में से बीस सीटें ऐसी हैं जहां इंडिया ब्लॉक इस बार बहुत कांटे की टक्कर दे रहा है। और ये एक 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 बात हमको, हमारी जानकारी जो वहां से मिली है इन लोगों से, कि इतनी ही सीटें वो लोग टारगेट भी कर रहे हैं, मतलब टारगेटेड लड़ाई जिसको बोलते हैं कि सभी चालीस सीटों पर अपने रिसोर्सेज नहीं लगाने हैं, वो सीट जहां हम कड़ी टक्कर दे सकते हैं।
हम्म।
देखिए लोकसभा चुनाव में ट्रैक रिकॉर्ड आरजेडी का बहुत अच्छा नहीं रहा है, एक दो हज़ार चार का चुनाव छोड़ दीजिए तो कभी उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा है।
हम्म। हम्म।
सिर्फ चार में हुआ था कि बाईस सीटें laluyadav की पार्टी जीत गई थी, उसके पहले निन्यानवे में तो चौवन सीटें थी, बिहार झारखंड एक ही साथ थे, तब भी सिर्फ सात सीट जीते थे वो, और नौ में चार सीट, चौदह में चार सीट, उन्नीस में जीरो सीट। तो लोकसभा का ट्रैक रिकॉर्ड आरजेडी का अच्छा नहीं है। और आप वोट परसेंटेज भी देखिएगा अजीत जी, तो आर जब जेडीयू बीजेपी आते हैं तो उनको तिरपन प्रतिशत वोट मिलता है, तिरपन प्रतिशत, और इधर जो आरजेडी कांग्रेस का है वो तीस प्रतिशत है, तेईस परसेंट का बड़ा फर्क है।
तो अब उसी पे चूंकि वोट शेयर पर आप आ गए, मैं अभी जैसे मेरे पास 20 सीटों का वोट शेयर है दो चुनाव का, 14 और 19 का। अब इसमें अगर देखेंगे तो बहुत सारी ऐसी सीटें हैं जिनका आप कह भी रहे हैं कि वहाँ टक्कर है, उन सीटों पर भी देखेंगे तो मार्जिन काफ़ी है, ठीक ठाक मार्जिन है जीत का।
हाँ
2019 में अगर देखेंगे, चाहे वो मधुबनी सीट हो बीजेपी की जहां इकसठ फीसदी वोट मिला बीएस बीजेपी को, या और कुछ सीटें आपने बताई बांका से लेकर और भी सीट, तो पिछली बार बीजेपी को ठीक ठाक वोट मिला, काफ़ी मार्जिन। जैसे भागलपुर अगर देख रहा हूं तो जेडीयू को साठ फीसदी लगभग वोट मिला और आरजेडी को बत्तीस फीसदी, मतलब अगर उसको वोट में देखें तो लगभग पौने तीन लाख का फासला है। ऐसी कई सीटें दिख रही है, चाहे कराकट हो चाहे कटिहार हो, कटिहार में भी देख, हालांकि कटिहार में छः फीसदी का फर्क है तो आ, लेकिन किशनगंज जैसे ही देखेंगे, हालांकि चलिए किशनगंज तो कांग्रेस की सीटिंग है, तो ये जो फासला है इस फासले को कैसे, अब मधेपुरा, हालांकि शरद यादव हारे थे तो शरद यादव को हारने के लिए तो पप्पू यादव ही हराने के लिए मैदान में थे,
है, है, है। हाँ, एक लाख वोट मिला था पप्पू यादव को, अपनी पार्टी से लड़े थे, संतानवे हजार।
हाँ संतानवे अंठानवे हजार वोट मिला था। तो ये मुंगेर की अगर बात करें तो मुंगेर में 2019 में देख रहे हैं कि तीन लाख साठ हजार कांग्रेस को मिला, जेडीयू को पाँच लाख अट्ठाईस हजार वोट मिला मुंगेर में। पूर्णिया में अगर हम 2019 में देखेंगे तो संतोष कुमार जो जेडीयू के थे उनको चौवन फीसदी वोट मिला, छः लाख बत्तीस हजार, लेकिन पप्पू सिंह जो उदय सिंह थे कांग्रेस के उनको तीन लाख सत्तर हजार। तो कई सीटों पर मार्जिन पिछली बार ज्यादा था, हालांकि पिछली बार सर्जिकल स्ट्राइक और बहुत सारी थी, इस बार दस साल का एंटी इनकम्बेंसी है, बहुत सारे मुद्दे भी हैं। और क्या मुद्दे हैं जिससे लगता है कि अगर ये आपका आकलन है कि 20 सीट पर बहुत टाइट है, और मामला फंस सकता है।
देखिए, ये उसमें जो सीटें हमने पहले कहा उसमें एक सीट रह गई थी जो जेडीयू के खाते की सीट है, जो दस हम लोग बता रहे हैं कम सीटें, कमजोर सीटें, लड़ाई वाली सीटें, उसमें एक सीट वो भी है जहानाबाद की।
हम्म हम्म।
पिछली बार जहानाबाद की सीट जो है ये नीतीश कुमार की पार्टी जीती थी सिर्फ चौदह सौ वोट से, पंद्रह सौ वोट से, डेढ़ हजार वोट से।
अरुण कुमार चुनाव लड़े थे।
नहीं, चंद्र चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी चुनाव लड़े थे जेडीयू से और सुरेंद्र यादव आरजेडी से थे, तो डेढ़ हजार वोट से अरुण कुमार भी लड़े थे, लेकिन वो काफी पीछे थे, वो डेढ़ हजार वोट से ये सीट, हाँ वो चौदह में जीते थे।
ओके, हाँ ठीक है। वो चौदह में जीते थे शायद।
तब तब नीतीश कुमार और ये सब लोग साथी थे और उपेंद्र कुशवाहा भी साथ में थे। तो इस सीट पर एक प्रयोग किया था नीतीश कुमार ने, अत्यंत पिछड़ा जिताया था जहानाबाद की सीट से, लेकिन अंतर था सिर्फ सोलह सत्रह सौ वोट का। यहाँ इस बार भी लग रहा है कि उन चंद्रवंशी के बेटे को नीतीश कुमार लड़ाएंगे, लेकिन अगर सुरेंद्र यादव लड़ते हैं तो इस बार ये सीट बहुत टफ हो जाएगी जेडीयू के लिए, क्योंकि एक उनके प्रति एक सहानुभूति भी है कि पिछली बार हमने बहुत कम वोट से ये हारे थे। तो इस तरह से मिला के दस सीटें इनकी हैं।
हम्म
जो आप फैक्टर पूछ रहे हैं ना, तो एक तो जो जैसे हमने अभी कहा कि तेईस प्रतिशत वोट का अंतर है, तिरपन प्रतिशत और वर्सेस तीस प्रतिशत, तो तेईस परसेंट वोट के अंतर को भरना, पाट सकना बहुत मुश्किल है बहुत सारी सीटों पर।
हम्म। हाँ, मतलब यही अगर तीन देखते हैं जिसका जिक्र हम कर रहे हैं कि यहाँ मान लो, हालांकि फिर बार बार है 2019 से स्थितियां अलग है, ये लगभग आठ फीसदी, उसके बाद बीजेपी के साथ ये देखिए तेईस फीसदी, और यहाँ अगर जेडीयू को देखें लगभग बाईस फीसदी, लगभग बाईस फीसदी।
हाँ हाँ यही बाईस प्रतिशत, हाँ तो, तो ये तिरपन चौवन परसेंट होता है, बाईस और तेईस पैंतालीस और आठ तिरपन, ये तिरपन परसेंट वोट इनको है।
हाँ,
और आरजेडी कांग्रेस को कुल मिलाकर के तीस परसेंट वोट है, तेईस परसेंट वोट का फर्क है, इसलिए ओवरऑल नहीं जाना है, आरजेडी कांग्रेस ओवरऑल लड़ाई में जा ही नहीं रहे हैं। ये टारगेटेड सीटें हैं जिन सीटों पर इक्वेशन इनका काम कर सकता है, लेफ्ट के साथ आने से जिन सीटों पर इक्वेशन काम कर सकता है, आरजेडी कांग्रेस का इक्वेशन जिन सीटों पर काम कर सकता है, पप्पू यादव के आने से जो इक्वेशन बदलेगा, दस साल की एंटी इनकम्बेंसी है,
और 10 साल का एंटी इनकम्बेंसी भी तो बहुत बड़ा फैक्टर होगा भाई। नीतीश कुमार का भी पा, पाला बदलना, दल बदलना, मतलब गठबंधन बदलना, तेजस्वी ने अगर सरकार में रह के कुछ नौकरियां दी, एक एक तरह से छवि बदलना, वो सब का भी फैक्टर तो होता है।
यही सब फैक्टर है। ये फैक्टर है नीतीश कुमार को बदनाम करने का जो बीजेपी के इकोसिस्टम ने जो अभियान चलाया उसका नुकसान होगा वहां।
हाँ।
चिराग पासवान वर्सेस जेडीयू के जो झगड़ा है, का झगड़ा उसमें उसका नुकसान होगा, कैंडिडेट्स का नुकसान होगा, क्योंकि कैंडिडेट्स काफी सारे इन लोग रिपीट ही करने जा रहे हैं ज्यादातर कैंडिडेट्स को, तो उनकी एंटी इनकम्बेंसी है, उसका नुकसान होगा। इन लोगों ने जो और चीजें हमने बताई, जैसे जो अभी इक्वेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो हमने शिवहर सीतामढ़ी का इक्वेशन बनाया या बताया सारण और गोपा, गोपालगंज का है, ये इस तरह की सीटें इक्वेशनल चीजों की वजह से भी ये इनको नुकसान होने की संभावना है।
हम्म। अब बात हमने लंबी की है और अभी चूंकि कैंडिडेट अभी अनाउंस नहीं हुआ है, इसलिए बहुत कुछ उसके बाद बदलेगा। और जब चुनावी सरगर्मी होती है, चूंकि सात दौर में बिहार में चुनाव है, पहला ही दौर 19 को है, उसमें ही अभी अगर देखें सत्ताईस अट्ठाईस दिन बाकी है, तो बहुत कुछ तब्दीलियां होगी। और इस बीच हम अजीत जी से फिर बात करेंगे। अब चूंकि वीडियो ये ऑलरेडी शायद 50 मिनट का हो गया होगा, लेकिन फिर भी अब जैसे एक, चूंकि शुरू में हमने कहा हम चौवन सीटों की बात कर रहे हैं, जो पहले बिहार अगर झारखंड एक साथ था तब चौवन सीटें थी, अब झारखंड अलग है चौदह। अब जहां स्ट्राइक रेट अगर देखेंगे तो झारखंड में भी बीजेपी को ठीक ठाक कामयाबी मिली, चौदह में ग्यारह सीटें। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जिस ढंग से केंद्रीय एजेंसियों के शिकंजे में आए, जेल में है। सीता सोरेन जो उनके परिवार की एक सदस्य थी, उनको बीजेपी एन वक्त पर अपने साथ लाई, जबकि सीता सोरेन के पीछे भी एजेंसियां थी। तो बीजेपी झारखंड में भी कोई ऐसा दाव नहीं छोड़ना चाहती है जो झारखंड में बीजेपी को अगर पिछली बार ये इतनी सीटें ग्यारह सीटें बीजेपी को मिली, तो इसमें से बीजेपी को सीटें कितनी कम होती है, कम होती दिख नहीं रही होती, तो ये आखिरी दो महीने में जो कुछ हुआ ये शायद नहीं होता। ये माने?
बिल्कुल मानिए आप एकदम, इसी की वजह से यही जो डेस्परेट अटेम्प्ट है कि दो काम किए, तीन काम किए इन लोगों ने। पहला तो हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी एक डेस्परेट अटेम्प्ट था, आखिरी साल में आकर के, अभी चुनावी साल है, और उनको जेल भेजा गया ताकि बिना हेड, मतलब हेडलेस हो जाए पार्टी। अब शिबू सोरेन की तबीयत खराब रहती है, अब वो ऐसी स्थिति में नहीं,
चैलेंज चैलेंज जो है वो चैलेंजर सामने ना रहे उस तरह से।
तो उस उनको जेल भेज दिया। उसके बाद एक जो सीट है ये कांग्रेस की, ये गीता कोड़ा की सीट है पूर्वी सिंहभूम से, उनको बीजेपी में शामिल कराया गया। तो एक सीट जो थी ये आपने, ये कोल्हान का एक इलाका है जिसमें हो ट्राइब्स हैं और मधु कोड़ा हो ट्राइब्स के सबसे बड़े नेता हैं, इसमें कोई संदेह नहीं। उनको ले आया गया कोल्हान ठीक करने के लिए। उस इलाके में एक भी विधानसभा सीट नहीं है बीजेपी के पास, और इस बात की तरफ लोग ध्यान नहीं देते हैं कि जमशेदपुर लोकसभा सीट वहां है। वो ऐसे मेट्रोपॉलिटन मेट्रोपॉलिटन शहर में छह में से एक भी विधानसभा सीट नहीं है बीजेपी के पास जमशेदपुर में। तो ये जो है ये किया गया दूसरा काम, चिराग वो हेमंत सोरेन के बाद दूसरा काम हुआ गीता कोड़ा आई ताकि ये एक सीट बचे। और ये जो सीट है, एक सीट जो है ये जो जेएमएम वाली, ये राजमहल की सीट है। विजय हांसदा यहाँ से चुनाव जीते हैं और हेमलाल मुर्मू हारे थे। हेमलाल मुर्मू जेएमएम के ही आदमी थे जिनको बीजेपी से ले आकर के लड़ाया गया था, वो हार गए। अब वो हार के चले गए वापस जेएमएम में, तो सीता सोरेन को ले आया गया। ये तीन अटेम्प्ट हुए, तीन चीजें हैं, हेमंत सोरेन का जेल जाना, गीता कोड़ा की बीजेपी में आना, गीता कोड़ा का, और सीता सोरेन को लेके आना।
सीता सोरेन को लेके आना,
ये तीन चीजें ऐसी हैं। सीता सोरेन आई हैं कि संथाल परगना में ये जो सीट है ये ये किसी तरह से ले हम लोग राजमहल या दुमका सीट बचा लें हम लोग, क्योंकि ये लोग दुमका के हैं, वहाँ शिबू सोरेन का परिवार वहाँ है, वहाँ का असर है उन लोगों पर, तो वो सीट बचा लें, इसके लिए सीता सोरेन आई है।
हम्म
और गीता कोड़ा इसके लिए आई है कि ये चाईबासा की सीट जो पूर्वी सिंहभूम की सीट है वो कर लें।
हम्म अब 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 चूंकि वीडियो लंबा भी हो रहा है तो इसलिए थोड़ा हम संक्षिप्त में कट शॉर्ट में अगर हम समझने की कोशिश करें, और जैसा मैंने कहा कि ये बार बार कई बार अभी हम लोग करेंगे।
और
अब जैसे देखेंगे ये दो हज़ार चौवन में तो बीजेपी का वोट शेयर गजब है, मतलब पचास फीसदी वोट बीजेपी को है।
2019 में। हम्म।
अगर हम देखेंगे कांग्रेस का वोट शेयर सिर्फ पंद्रह फीसदी है, जेएमएम का वोट सिर्फ ग्यारह फीसदी है, अगर सब जोड़ लें तो छब्बीस परसेंट लगभग इनके दोनों मिला के वोट शेयर है।
ये पिछली बार साथ ही लड़े थे, ये बाबूलाल मरांडी की पार्टी है।
अच्छा चलिए, हम तो मान लीजिए इकतीस फीसदी, पाँच फीसदी और देखें तो लगभग इकतीस फीसदी वोट है, अगर सही कर रहा हूँ, अपोजिशन मतलब बीजेपी के सामने, और बीजेपी को पचास फीसदी, ग्यारह सीटें। यहां आपको क्या दिखता है अभी?
नहीं, यहाँ हमको ये दिख रहा है कि ओवरऑल वोट परसेंटेज में फिर मत जाइए बिहार की तरह, ठीक है।
ओके। हम्म
यहाँ जो बीजेपी की जो जीती हुई सीटें हैं ग्यारह, इस ग्यारह में से एक सीट है खूंटी, जो डेढ़ हजार वोट से जीते थे अर्जुन मुंडा, डेढ़ हजार वोट से।
हम्म। हम्म।
एक सीट है लोहरदगा, जो दस हजार वोट से जीती थी बीजेपी। तो ये दो सीटें ऐसी हैं जो दोनों बहुत वल्नरेबल हैं, और यहाँ कैंडिडेट अब अर्जुन मुंडा फिर से चुनाव लड़ रहे हैं खूंटी सीट से, और लोहरदगा में सीट बदला है बीजेपी ने। वहाँ के जो जीते हुए थे, जो पहले मुख्यमंत्री भी थे सुदर्शन भगत, उनको हटा करके अपने राज्यसभा एमपी समीर उरांव को लड़ाया है बीजेपी ने वहाँ। अगर कांग्रेस अपना कैंडिडेट रिपीट करती है वहाँ से, जो सुखदेव भगत लड़े थे, जो पहले अध्यक्ष भी रहे हैं और वहाँ के बड़े नेता हैं, पहले तो वहाँ के स्टेट सर्विस के अधिकारी भी थे, वो अगर लोहरदगा लड़ते हैं और कालीचरण मुंडा खूंटी जो पिछली बार डेढ़ हजार वोट से हारे थे, तो ये दो जीती हुई सीटें,
सबका याद है भाई, ये तो पूरा विकिपीडिया है, इंसाइक्लोपीडिया सब है आप। हाँ,
धन्यवाद सर, तो ये दो जीती हुई जो सीटें हैं बीजेपी की,
ये क्या मतलब करते हैं, क्या आप ऐसा काम करते हैं सब आपको याद रहे?
नहीं ये बार बार लिखना पढ़ना, बार बार लिखना पढ़ना बोलना ये होता चलता है,
कौन आ रहा है, पाँच सौ वोट, पाँच हजार वोट सब एकदम याद रहता है हमको, तो इतना कागज पत्तर रखना पड़ता है।
नहीं वो, वो भी रखना चाहिए, ठीक होता है, कई बार इसमें गलती होने की संभावना रहती है।
हाँ हाँ,
तो वो ये दोनों सीटें जो है लोहरदगा और खूंटी बीजेपी की बहुत वल्नरेबल सीट है, ठीक है। तो ये दो सीटें हम मान रहे हैं, और दो सीटें हम मान रहे हैं संथाल परगना की, दुमका और राजमहल।
तो मतलब आप मान रहे हैं कि बीजेपी के लिए अगर देखें तो चार सीट कम से कम बीजेपी को यहाँ नुक्स।
नहीं, बीजेपी ने एक खेल किया, दो तीन खेल किए कि वो ले आए आप सीता सोरेन को, और कांग्रेस ने कल खेल किया। हम फिर कह रहे हैं कि यहाँ प्लानिंग अंदर से हो रही थी पर्दे के पीछे से, और चुनाव के बाद घोषणा शुरू हुई। बीजेपी का एक एमएलए है जेपी पटेल मांडू से, बड़े नेता थे टेकलाल महतो, उनका बेटा है, टेकलाल महतो का बेटा है, तो वो बीजेपी का विधायक है और वो आ गया कांग्रेस पार्टी में।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो इसका असर हजारीबाग और गिरिडीह दोनों सीटों पर होगा। महतो जाति जो है वो आदिवासी के बाद दूसरी सबसे बड़ी जाति है, और उसका उसके नेता थे टेकलाल महतो, बड़े नेता थे जेएमएम के, उनका बेटा आ गया अब कांग्रेस से, बीजेपी छोड़ के।
हम्म हम्म।
ये बहुत रेयर हो रहा है कि बीजेपी से कोई छोड़ के जा रहा हो कांग्रेस में, तो ये जेपी पटेल गया। अब उसकी वजह से मांडू का विधायक है जो हजारीबाग क्षेत्र में आता है, तो हजारीबाग और गिरिडीह ये दो सीटें हो गई। तो हमारे हिसाब से ये चार नहीं छह सीटें ऐसी होंगी, एटलीस्ट छह सीटें ऐसी होंगी जिस पर काफी अच्छी लड़ाई होगी, मजबूत कांटे की लड़ाई होगी,
अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट बात आप कर रहे हैं। तो आप कह रहे हैं कि बीजेपी के लिए अगर देखें तो छह सीटें हैं जहां बीजेपी को बहुत कड़ी टक्कर है, हैं?
कड़ी टक्कर है। दो संथाल परगना में, बल्कि तीन संथाल परगना में है, और तीन ही आप समझ लीजिए कि इधर छोटा नागपुर में ले आई है।
हाँ, तो ओवरऑल फिर इस हिसाब से फिर हम वापस पहले स्क्रीन पर आते हैं जहां से हमने बात शुरू की थी चौवन सीटों के पेज पे।
चौवन सीटों के पेच से,
अब ओवरऑल चौवन सीटों के पेज पे आप बताइए,
चौवन सीटों के पेच में बिहार की,
अगर चौवन सीटों पर बात करें तो पिछली बार इसमें से उनचालीस सीट, अभी एनडीए की बात करें, और ग्यारह सीट, हाँ एनडीए बारह हो गया, सॉरी बारह सीट, तो हो गया ये आ, कितना हो गया, तीन एक चार, नौ दो ग्यारह, इक्यावन सीट पिछली बार, ठीक है, तो इतनी एनडीए को मिली।
हाँ एनडीए बारह सीट, एनडीए बारह, इक्यावन सीटें, इक्यावन सीट। अब हाँ, अब इसमें एक और जोड़ दीजिएगा, गीता कोड़ा भी अब उधर चली गई हैं, बावन, उनकी बावन सीटें बचाने के लिए लड़ रहे हैं वो लोग।
चलिए तो हाँ बावन हो गया मान लीजिए, हाँ हाँ। और इसमें अगर हम बात करें चौवन में चूंकि हम बात कर रहे हैं, और देखिए एक चीज क्या होती है, बहुत सारे साथी लोग जब बात करते हैं तो ऐसे जोड़ते हैं कि उनचालीस सीट बिहार में पिछली बार 2019 में मिली, वहां तो 15 कम हो जाएगी। तो तो बार बार मैं बताता हूं कि बीजेपी का अगर जोड़ेंगे, जिससे बीजेपी को 303 का नंबर आया, तो बिहार में सिर्फ 17 है, तो 303 पर बात करेंगे तो 17 है, आप 330-35 बात करेंगे तो उनचालीस होगा।
उनचालीस,
तो अभी हम 303 पर बात कर रहे हैं, उस स्थिति में फिर वापस आते हैं। उस स्थिति में, अच्छा मैं जानबूझकर यहाँ डिटेलिंग में बात कर रहा हूं, दर्शकों को भी बता दूं, तो उस स्थिति में बिहार में हुआ 17 सीटें और झारखंड में हुआ 11, तो 28 सीट है दोनों राज्यों को मिला के बीजेपी की, ठीक है, और बाकी तो हमने जोड़ा ही है इक्यावन।
सत्रह और ग्यारह, ग्यारह,
तो अब यहाँ चौवन सीटों के पेच में क्या देखते हो आप?
नहीं चौवन, अगर इस अट्ठाईस की बात करेंगे तो इनकी अभी सत्रह में से छह सीटें जो हमने पहले बताई वो वल्नरेबल है, बहुत कांटे की लड़ाई होगी।
ठीक है,
और इधर आएंगे जब झारखंड में आएंगे तो वो ग्यारह में से छह सीटें इन्हीं की हैं, पांच इनकी हैं और एक इनके सहयोगी आजसू की है।
हाँ,
तो इनके अट्ठारह में से पांच प्लस छः, ग्यारह सीटें ऐसी हैं इस अट्ठाईस में से बीजेपी की, जो बहुत कांटे की टक्कर वाली सीट है और जिसमें से नुकसान हो सकता है बीजेपी को।
तो अब उसका एक मतलब ये निकलता है कि 18 में से 11 नुकसान, 28 में से 11 बहुत नुकसान हो सकता है।
अट्ठारह में से ग्यारह, अट्ठाईस में से ग्यारह,
तो बाकी जो सीट बच रही है, मान लीजिए 16, 17, हाँ माफ करें 17, 17, तो वो 17 क्लियर कट है या वहां भी बीजेपी की चुनौती है, ये भी सवाल आएंगे तब पता लगे,
नहीं वो तो कैंडिडेट आएंगे तब हम लोग उस पर, कैंडिडेट कैसा आता है उनकी तरफ से और इधर से कैसे पहलवान आते हैं, किस तरह से सीटें बंटती हैं, ये लोग किसको उतारते हैं और चुनाव का माहौल किस तरह से बिल्टअप होता है, कास्ट लाइन पर कितना कम्युनल पोलराइजेशन, हालांकि बिहार में ऐसा ज़्यादा होता नहीं है, लेकिन वो सारे फैक्टर हम लोग कंसीडर करके तब उस पर बात कर सकते हैं।
इधर से कैसा आता है उस पर तय होता है। हम्म हम्म
अभी अभी की स्थिति में ये स्थिति दिख रही है कि बीजेपी की अपनी जीती हुई पांच सीटें झारखंड में और बिहार में छह सीटें अपनी जीती हुई, उसकी बहुत कांटे की टक्कर वाली है। और nitishkumar की तो दस सीटें कांटे की टक्कर वाली हो गई, चिराग पासवान की पांच की पांच सीटें कांटे वाली कांटे की टक्कर वाली हो गई, और झारखंड के एकमात्र सहयोगी जो हैं आजसू की सीट जो है गिरिडीह की, वो मांडू में जेपी पटेल के आने से ये सीट भी कांटे की टक्कर वाली हो गई।
अब फिर हम वापस आते हैं एक आखिरी समाप्त करने के लिए। चूंकि आप अब अगर हम बात करते हैं ये कि बिहार में जैसे आपने बताया टोटल एक बार हम फिर नंबर पर आते हैं। अब हम एनडीए की अगर बात करें तो बिहार में उनचालीस सीट एनडीए को है, ठीक है।
हम्म।
अगर हम 2024 की बात करें, यहाँ आप बोल रहे हो कि 10 सीट जेडीयू कांटे की टक्कर है, है?
हम्म हम्म।
जेडीयू के लिए जेडीयू छह सीट, बीजेपी छह सीट बीजेपी के लिए और चिराग के लिए पांचों सीट चिराग को।
हाँ छः सीट बीजेपी हाँ। छः सीट बीजेपी हाँ। पाँचों सीट। हम्म।
ये कांटे की टक्कर है, मतलब जीतना मुश्किल है बोले आपके शब्द को बोले।
नहीं, जीतना मुश्किल सब नहीं होगा, हो सकता है। कैंडिडेट चक आएंगे तब हम लोग उस पर बेटर कर सकते हैं।
हाँ, तो 10 6 16 और 5 21 सीट पर बहुत कड़ी टक्कर है, तो उस हिसाब से उनचालीस में से 21 सीट फंसी हुई है, ये तो कह सकते हैं फंसी हुई।
इक्कीस सीट है हाँ। कड़ी टक्कर है, फंसी हुई है। एकदम कह सकते हैं कि उन्नीस इक्कीस सीट फंसी हुई है।
हाँ,
और चूंकि हम बार बार ये कहते हैं कि फिफ्टी परसेंट सीटें वहां फंस रही हैं, चूंकि फिफ्टी परसेंट सीट पर ही अपोजिशन मजबूती से लड़ेगा। फिफ्टी परसेंट सीटें क्लियर हैं एक तरह से, चालीस में से बीस, बाकी बीस इक्कीस सीट फंस रही है वहां बिहार में।
चलिए बहरहाल तो ये अभी शुरुआती बातचीत थी, ऐसी बातचीत हम करते रहेंगे और अजीत जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि हम लोग बाकी राज्यों पर भी ऐसे महाराष्ट्र, देखिए बार बार जब बात होती है कि कहाँ से modi के नंबर कम होंगे तो बिहार का जिक्र शुरू से होता रहा, हालांकि नीतीश के पाला बदलने के बाद स्थितियां थोड़ी बदली। बंगाल का जिक्र होता है, कर्नाटक का जिक्र होता है, महाराष्ट्र का जिक्र होता है मुख्य तौर पर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
बाकी तो जहां राजस्थान या गुजरात और एमपी में तो मैक्सिमाइज किया हुआ था, वहां क्या होता है कहना मुश्किल है, लेकिन क्योंकि मेजर डेंट के ये राज्य है, लेकिन राजस्थान और एमपी में आपको लगता है बहुत ज्यादा डेंट नहीं होता।
है तो होगा नहीं कह सकते, हाँ इन राज्यों में होगा, हाँ हाँ बहुत ज़्यादा नहीं होगा, बहुत उसमें इसमें जो स्टेट आप ऐड कर सकते हैं वो हरियाणा है, हरियाणा ऐड कर सकते हैं, हाँ बदला आपने, हाँ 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 तो हरियाणा ऐड कर सकते हैं जो जिसमें ज़्यादा डैमेज हो सकता, हाँ अलग किया है, हाँ ताकि जाट वोट बंटवाए वो।
हरियाणा, हाँ 10 सीटें हैं और वो बेचैनी दिखी जब हरियाणा में मुख्यमंत्री अचानक बदल दिया, एक दिन पहले तारीफ कर रहे थे, अगले दिन किनारे कर दिया, नायब सिंह सैनी को ले आए, दुष्यंत चौटाला को बाहर किया गया। हाँ हाँ, तो चलिए इस वीडियो को दोस्तों ये ख़त्म करते हैं और मैं फिर कहूँगा हम कोई सेफोलॉजी नहीं कर रहे हैं, कोई पंडित यहाँ नहीं है, कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहे हैं, कोई कुंडली देखकर नहीं बाँच रहे हैं। अजीत जी तो आपने इतनी देर में अंदाज़ा लगा लिया होगा कि सारे समीकरण, हालांकि देखो दिक्कत क्या होती है, क्योंकि मेरा नाम खुद अजीत है तो अजीत जी बोलने में मुझे सोचना पड़ता है, क्योंकि देश में एकमात्र आदमी मैंने अपने तजुर्बे से चालीस साल के अनुभव में देखा, एकमात्र हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं जो हर भाषण में अपना ही नाम पच्चीस बार लेते हैं कि modi है, ये modi है, ये modi कह रहा है, modi ने कहा।
हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है कोई आदमी अपना ही नाम कितनी बार कैसे ले सकता है बार बार, तो इसलिए मुझे दिक्कत हो रही है। लेकिन फिलहाल तो अब।